हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं आपका एजुकेटर Kamlaksh jha. 23 और 24 December 2020 का Current Affairs का ये lecture आप लोग देख रहे हैं। गाइज, आज के lecture में जो टॉपिक्स अपन कवर करने जा रहे हैं वो पेपर वन का ये टॉपिक, पेपर टू के ये और पेपर थ्री के ये टॉपिक्स डिस्कस करेंगे। गाइज, अगर आप पहली बार इस चैनल पर आए हैं और आप civil services की तैयारी कर रहे हैं तो आप तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि यहाँ पर जो टॉपिक्स मैं आपके कवर कराता हूं वो civil services point of view से काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक होते हैं और उन्हीं टॉपिक से रिलेटेड आपसे Current Affairs के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और यहाँ पर Current Affairs के साथ साथ मैं स्टैटिक पोर्शन को भी आपको कवर कराता हुआ चलता हूं, और जिससे कि आपकी कॉम्प्रिहेंसिव civil services की तैयारी होती है। और जैसा मैं आपको क्लेम करता हूं कि मैं जो पढ़ा रहा हूं उन्हीं से रिलेटेड आपके टॉपिक्स आते हैं, तो वो क्लेम मैं ऐसे ही नहीं करता हूं, बाकायदा आप नीचे डिस्क्रिप्शन पर चेक कर सकते हैं, प्रूफ्स दिए हुए हैं, आपको वीडियो के प्रूफ मिल जाएंगे। UPSC 2020 एग्जाम के एक से डेढ़ साल पहले जो भी टॉपिक्स मैंने कवर कराए थे LECTURES के दौरान, उन्हीं से रिलेटेड क्वेश्चंस आए हैं डायरेक्टली। और यूपीपीसीएस 2020 यानी कि अगर आप स्टेट civil services की तैयारी कर रहे हैं, पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं, तो भी ये वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो भी क्वेश्चंस मैं टॉपिक्स में प्रोवाइड यहाँ पर कराता हूँ उन्हीं से रिलेटेड आपसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो ध्यान से पढ़िएगा, हर एक चीज, हर एक टॉपिक यहाँ पर जो कवर कराया जाता है मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है आप लोगों के लिए, और एक भी दिन आपको स्किप नहीं करना है, रेगुलरली पढ़ते रहना है, और जो भी LECTURES के दौरान मैं इंस्ट्रक्शंस आपको दे रहा हूं उनको आपको ईमानदारी से फॉलो करना है। और जिन भी स्टूडेंट्स को पीडीएफ paid package को ज्वाइन करना है आप ज्वाइन कर सकते हैं। इसकी फीस सिर्फ हंड्रेड रुपीज पूरे महीने की है। इसमें आपको बहुत सारी चीजें मिलती है जो यहाँ पर बाकायदा लिखी हुई है। यहाँ पर एक ऑफर भी है, अगर आपको ऑफर चाहिए तो भी आप ले सकते हैं। और इसके बारे में अगर आपको paid package के बारे में प्रॉपर पूरी जानकारी चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन पर एक अलग से सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है, पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी, उस वीडियो को आप देख लीजिएगा। इसके अलावा आपको लाइव क्विज अगर अटेंड करना है तो जनवरी 2021 से लाइव क्विज आपको प्रोवाइड किया जा रहा है। अभी जो December में लाइव क्विज चल रहा है Current Affairs का, वो फ्री में है, उसको आप देख सकते हैं। आज भी एक लाइव क्विज आएगा। और अगर आपको जनवरी में लाइव क्विज ज्वाइन करना है तो जनवरी में आप ये ज्वाइन कर सकते हैं, प्रीमियम मेंबरशिप चैनल की ले सकते हैं। फिफ्टी नाइन रुपीज पर मंथ पूरे महीने की इसकी फीस है, राइट। और इसके बारे में भी आ, मतलब किस प्रकार से आपको ज्वाइन करना है प्रॉपर इन्फॉर्मेशन नीचे डिस्क्रिप्शन वाला देखेंगे तो एक वीडियो मिल जाएगा कि आ, मतलब paid package से रिलेटेड कि कैसे उसको ज्वाइन करना है, तो उस वीडियो को आप देख लीजिएगा, पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी उसमें। और आपको अगर मुझसे कुछ पूछना है तो आप फेसबुक पर मुझे मैसेज करके पूछ सकते हैं। Kamlaksh jha मेरा नाम है, इसी नाम से मैं फेसबुक पर हूँ। और अगर आप फेसबुक पर नहीं हैं तो आप मुझे टेलीग्राम पर मैसेज करके या एसएमएस के थ्रू मुझसे पूछ सकते हैं, अगर आपको जो भी क्वेरी है, जो भी चीज आपको पूछना है Current Affairs से रिलेटेड या paid package से रिलेटेड। ये मेरा नंबर है nine seven one three two eight two eight three eight. ध्यान रहे नंबर पर कॉल मत कीजिएगा, कॉल अटेंड नहीं किए जाएंगे, सिर्फ एसएमएस या टेलीग्राम पर मैसेज करके आप मुझसे बात कर सकते हैं, राइट। और इसके अलावा अगर आप टेलीग्राम पर है तो नीचे डिस्क्रिप्शन पर टेलीग्राम के अपने ग्रुप की और चैनल की लिंक है, उसको आप ज्वाइन कर लीजिएगा। और तो चलो अब आपका समय ना वेस्ट करते हुए फटाक से lecture को शुरू कर लेते हैं।
गाइस, बात करेंगे खुदीराम बोस जी के बारे में। तो ये टॉपिक आप लोग के लिए प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, तो कुछ बेसिक फैक्ट्स जानेंगे जिससे रिलेटेड डायरेक्टली आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो देखिए, बताया जा रहा है कि हाल ही में हमारे union home minister Amit Shah ji, इन्होंने पश्चिम बंगाल के मिदनापुर में बंगाल के प्रसिद्ध क्रांतिकारी खुदीराम बोस जी के पैतृक गांव का दौरा किया था। यानी कि इन्होंने विजिट किया था अमित शाह जी ने, बंगाली रिवॉल्यूशनरी खुदीराम बोस जी के गांव पर ये गए थे और इसीलिए ये खुदीराम बोस जी का टॉपिक news में है। तो देखो, यहां पर याद रखना, खुदीराम बोस जी से रिलेटेड अगर क्वेश्चन आए, सबसे पहला फैक्ट पता होना चाहिए कि ये एक बंगाली रिवॉल्यूशनरी थे, एक प्रसिद्ध क्रांतिकारी के तौर पर हम लोग को देखने को मिलते थे और वेस्ट बंगाल में इनका गांव हम लोग को देखने को मिलता है। और इनसे जुड़ी कुछ घटनाओं की अगर अपन बात करें, इवेंट्स की बात करें, तो सबसे पहली चीज तो इनका जन्म 1889 में हुआ था। फियरलेस स्पिरिट के तौर पर ये जाने जाते थे, अपनी वीरता और निडरता के लिए ये काफी प्रसिद्ध थे, जाने जाते थे। इसके अलावा इनकी लेगेसी हालांकि बंगाल तक ही सीमित थी, राइट। तो ये वाली चीज भी आपको पता होनी चाहिए। अच्छा, इससे रिलेटेड पहले भी कई बार क्वेश्चन आ चुके हैं कि बंगाल का विभाजन कब हुआ था, पार्टीशन कब हुआ था, तो 1905 आपको याद रखना है, ठीक है। ये ईयर इंपॉर्टेंट है, 1905 याद रखिएगा। तो जिस समय बंगाल का पार्टीशन हो रहा था तो उस समय इन्होंने ब्रिटिश सरकार के अगेंस्ट प्रोटेस्ट भी किया था। साथ ही साथ 15 साल की मात्र उम्र में इन्होंने अनुशीलन समिति को ज्वाइन किया था, जो कि 20वीं सेंचुरी के अंदर एक काफी प्रसिद्ध ऑर्गेनाइजेशन था जिसमें हम लोग को रिवोल्यूशनरी एक्टिविटीज देखने को मिलती थी। ये रिवोल्यूशनरी एक्टिविटीज को, क्रांतिकारी गतिविधियों को बढ़ावा देने वाला एक ऑर्गेनाइजेशन था, संस्था थी ये, राइट। अब मेरा आपसे एक क्वेश्चन है, नीचे कमेंट बॉक्स पर आंसर लिखकर बताइए, अनुशीलन समिति को किसके द्वारा शुरू किया गया था? नीचे आंसर लिखकर बताइएगा, नहीं पता है तो थोड़ा सर्च करके बताइए। थोड़ी सी आपको भी एक्टिविटी करने की आवश्यकता है सर्च करने की, क्योंकि ये सब बहुत इंपॉर्टेंट चीजें होती हैं कि आप एग्जाम के दौरान कुछ भी चीज पढ़ रहे हो तो अंदर से आपको एक हैबिट डेवलप करनी है। कुछ भी चीज अगर आपको नहीं पता है तो उसके बारे में तुरंत सर्च कीजिए। तो उस तरीके की प्रैक्टिस मैं आप लोग की करवाता हूं। तो जिनको पता है वेल एंड गुड, नीचे कमेंट बॉक्स पर आंसर लिखकर बताइए, जिनको नहीं पता है सर्च कीजिए। आगे की बात करें, प्रफुल्ला चाकी, इनके साथ मिलकर इन्होंने मजिस्ट्रेट, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट की हत्या करी थी मुजफ्फर मुजफ्फरपुर में, और ये जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट थे वो किंग्स फोर्ड हम लोग को देखने को मिले थे, तो इनकी हत्या करी थी इन्होंने। तो और यही जो इवेंट था वो इनकी लाइफ का जो है वो एक मतलब इंपॉर्टेंट डिसाइडिंग मोमेंट इनकी लाइफ का बन गया था, राइट। तो ये चीज हम लोग को देखने को मिली। सिर्फ इतने से फैक्ट्स इनसे रिलेटेड, खुदीराम बोस जी से रिलेटेड आपको पता होना चाहिए, इससे बाहर का आपसे और कुछ नहीं पूछा जाएगा। अब गाइस ये वाला टॉपिक आप लोग के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। India और यूएसए के बीच में किस प्रकार के international relations at present current time पर हैं, तो उसके बारे में काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको मिलेंगे, राइट। और अभी जो पेंडिंग वर्क है India और यूएसए के बीच में जो रुका हुआ है कार्य, तो वो कौन सी कौन सी कार्य हैं उस पर भी अपन बात करेंगे, और साथ ही साथ कौन सी कौन सी अचीवमेंट India और यूएसए के बीच में भी हुए हैं, यानी कि रिलेशंस के बीच में किस किस प्रकार के एग्रीमेंट हुए, तो उसको भी थोड़ा सा अपन देखेंगे, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। आप इसको मेंस में उपयोग कर सकते हैं और प्रीलिम्स में भी डायरेक्ट आ सकता है।
तो देखिए गाइस, अभी हम लोग देख रहे हैं कि अभी नए प्रेसिडेंट जो है वो व्हाइट हाउस में एंटर करेंगे, राइट। तो उस समय यहाँ पर यह भी कहा जा रहा है कि India और यूएसए के बीच में जो पेंडिंग वर्क है वो शुरू किया जाएगा। दोनों ही कंट्री मिलकर विचार करेंगी पेंडिंग वर्क को कंप्लीट करने में। कौन से कौन से पेंडिंग वर्क है? एक तो काटसा का पेंडिंग वर्क है, दूसरा है जीएसपी का, जनरलाइज सिस्टम ऑफ प्रेफरेंसेस का, तीसरा हम लोग को देखने को मिल रहा है कि काफी पुराने एक एग्रीमेंट है जिस एग्रीमेंट के तहत आंध्र प्रदेश के अंदर यूनाइटेड स्टेट्स की कंपनी छह न्यूक्लियर रिएक्टर को बिल्ड करेगी, बनाएगी, राइट। तो ये तीन चीज इंपॉर्टेंट है जिसके बारे में आपको बहुत अच्छे से अभी जानकारी होनी चाहिए। तो काटसा की अगर बात करें तो पिछले हफ्ते की बात है गाइस, मैंने आपको काटसा के बारे में पढ़ाया हुआ है और मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछना चाहूंगा कि अब कौन सी कंट्री है जिस पर अभी रिसेंटली यूनाइटेड स्टेट्स ने एस फोर हंड्रेड की डील के लिए उस कंट्री के ऊपर सैंक्शन लगाए हैं काटसा के तहत। कौन सी कंट्री है, जरा नीचे आंसर लिखकर बताइए। मेरे ख्याल से अभी दो तीन दिन पहले ही, चार दिन पहले ही मैंने इस टॉपिक को आप लोग को कवर कराया है, तो बताइए जरा कौन सी कंट्री है कि जिसके ऊपर यूनाइटेड स्टेट्स ने सैंक्शन लगाया। तो आप में से शायद अभी तक काफी सारे स्टूडेंट्स ने आंसर लिख दिया होगा, तो वो है टर्की। टर्की के ऊपर काटसा के तहत सैंक्शन लगाया गया है क्योंकि टर्की ने रशिया से एस फोर हंड्रेड की डील करी है। रशिया से S four hundred surface to air defence missile system जो है वो परचेज किया है और मंगवाया है। बट गाइस आपको पता होगा कि एस फोर हंड्रेड की डील हम लोगों ने भी रशिया के साथ की हुई है, तो इसलिए वही डर है हम लोगों को कि यूनाइटेड स्टेट्स हमारे ऊपर भी काटसा ना लगा दे, सैंक्शन इंपोज ना कर दे। तो ये वाला जो टॉपिक था काटसा से रिलेटेड वाला, अभी तीन चार दिन पहले ही मैंने आपको पढ़ाया, if I am not wrong अट्ठारह तारीख के लेक्चर को आप जाकर देखिएगा, आपको टॉपिक काटसा से रिलेटेड मिल जाएगा। एस फोर हंड्रेड की डील से रिलेटेड वो टॉपिक है और उसी में काटसा के बारे में मैंने आपको एक आइडिया दिया हुआ है, राइट। तो काटसा के तहत सिंपल सी चीज याद रखना, यूनाइटेड स्टेट्स कंट्रीज के ऊपर सैंक्शन इंपोज करती है, राइट, सैंक्शन लगाती है, राइट। तो ये चीज हमने देखी। तो उसके ऊपर अभी तक आ, India के ऊपर वेवर नहीं मिला है, यानी कि अभी तक मतलब यूनाइटेड स्टेट्स ने India को ये नहीं कहा है कि India के ऊपर वो सैंक्शन नहीं लगाएगी काटसा के तहत। तो ये वाली चीज भी अभी पेंडिंग है, इस पर भी बात होना बाकी है, इस पर भी नेगोशिएशन होना बाकी है। इसके अलावा जीएसपी, आपको याद रहोगा गाइस, यूएसए ने India को जीएसपी से हटा दिया है, जनरलाइज सिस्टम ऑफ प्रेफरेंसेस की लिस्ट से हटा दिया है। तो अभी India नेगोशिएशन कर रही है कि इस लिस्ट पर दोबारा से India को ऐड किया जाए, क्योंकि इस लिस्ट से हटने के बाद India के काफी सारे प्रोडक्ट्स जो हैं वो यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर जो अभी तक जिन प्रोडक्ट्स के ऊपर जब वो प्रोडक्ट्स एंटर करते थे यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर तो उस पर कम ड्यूटीज लगती थी, बट अब इस लिस्ट से India को हटा दिया गया। मतलब काफी सारे India के प्रोडक्ट जो India से यूनाइटेड स्टेट्स पे जाते हैं तो उस प्रोडक्ट के ऊपर अब ड्यूटीज लगाई जाएंगी, कस्टम ड्यूटीज ज्यादा ज्यादा नहीं, मतलब नॉर्मल कस्टम ड्यूटीज लगाई जाएंगी। पहले हम लोग को कस्टम ड्यूटीज पे डिस्काउंट मिलता था क्योंकि हम जीएसपी की लिस्ट में थे, बट अभी जीएसपी की लिस्ट से हटा दिया गया है, इसलिए अब डिस्काउंट नहीं मिलेगा। ये जीएसपी का टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे काटसा है तो काटसा के टॉपिक के बारे में मैंने आपको ऑलरेडी पढ़ा चुका है, जीएसपी का भी टॉपिक रिपीटेड है, तो इस टॉपिक को भी मैंने आप लोग को डिटेल में एक्सप्लेन किया हुआ है। जो भी स्टूडेंट नए आए हैं, पहली बार इस लेक्चर को देख रहे हैं गाइस, अभी कहीं पर नोट डाउन कर लो कि आपको चौदह, पंद्रह, सोलह नवंबर, ये एक ही लेक्चर है फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन नवंबर नाम का, ये इस प्रकार से आप अगर ये सिर्फ इतना लिख देंगे फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन नवंबर, और उसके आगे लिख देंगे 2020 और फिर मेरा नाम लिख देंगे Kamlaksh यूट्यूब के सर्च कॉलम पे, तो आपकी लिस्ट में जो भी सबसे पहला वीडियो आएगा वो यही वाला आएगा। और इस वीडियो के आप जाइएगा 29 मिनट्स 07 सेकंड पे, राइट, 29 मिनट 7 सेकंड पे, तो आपको ये टॉपिक शुरू हो जाएगा। तो इस टॉपिक को जरूर देख लीजिएगा, ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है, मैं ऑलरेडी कवर करा चुका हूं। जिन स्टूडेंट्स के पास इस लेक्चर की पीडीएफ आती है आपको सिंपली यहां पर क्लिक करना है, राइट, 29 मिनट 7 सेकंड पे, तो आपका ये टॉपिक ओपन हो जाएगा, राइट, खुल जाएगा। सिर्फ यहां पर आपको क्लिक करिएगा, यहाँ पे एक लिंक बनाई हुई है मैंने आप लोगों के लिए, आप क्लिक कर सकते हैं इस पर और आपको सामने मिल जाएगा। और बाकी जो भी स्टूडेंट जिनके पास पीडीएफ नहीं आती कोई बात नहीं, आप इस प्रकार से सर्च करके ये टॉपिक देख लीजिएगा, काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो ये इस पर भी हम लोग को नेगोशिएशन करना है यूनाइटेड स्टेट्स के साथ कि यूनाइटेड स्टेट्स हमें वापस जो है वो शामिल करें इस चीज में, जीएसपी के लिस्ट में। इसके अलावा काफी पुराना एग्रीमेंट था, जैसे कि मैंने भी आपको थोड़ी देर पहले ही बताया, यूनाइटेड स्टेट्स की एक कंपनी हम लोग को देखने को मिलती है, वेस्टिंग हाउस इलेक्ट्रिक कंपनी और nuclear power corporation of India जो एनपीसीआईएल जो हमारी देखने को मिलती है, तो इनके बीच में एक एग्रीमेंट होना है। ये एमओयू जो है वो एक, एक डिकेड यानी कि लगभग 10 साल पुरानी है एमओयू, जो कि अभी तक फाइनलाइज नहीं हुई है, राइट, यानी कि अंतिम रूप उसको नहीं दिया गया है। और ये इस पर्टिकुलर एमओयू के तहत यूनाइटेड स्टेट्स की कंपनी India के अंदर 6 न्यूक्लियर रिएक्टर आंध्र प्रदेश के अंदर सेटअप करेगी, बिल्ड करेगी, तो उसको भी हम लोग को फाइनलाइज करना है। तो ये कुछ पेंडिंग प्रोजेक्ट्स है, पेंडिंग काम है जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है India और यूएसए के बीच में, जिससे कि India को भी फायदा है, यूएसए को भी फायदा है, राइट, इस डील से। तो अभी तक ये डील जो है वो हुई नहीं है, हालांकि इस डील से ज्यादातर फायदा अपन को ही है, राइट, बट ये वाली डील आप लोग को पता होनी चाहिए, राइट, एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से कि किस चीज की हम लोग यूनाइटेड स्टेट्स के साथ डिमांड कर रहे हैं जो कि अभी फुलफिल नहीं हो पा रही है, राइट। तो अब देखो जो बाइडेन आते हैं तो उसके बाद हो सकता है कि चर्चा हो और ये पूरी चीज जो है वो क्लियर हो, आगे चल के हम लोग को और फायदा मिले। और अभी तक India और यूएसए के बीच में रिलेशनशिप में किस प्रकार की ग्रोथ देखने को मिली है, तो देखिए गाइस, ये चार एग्रीमेंट्स, फाउंडेशनल एग्रीमेंट, इसके बारे में काफी डिटेल में आपको पता होना चाहिए। जी सोमनिया, लेमो लेमोआ, कॉमकासा, बीईसीए, इन चारों एग्रीमेंट को मैं आप लोग को डिटेल में कवर करा चुका हूं। 21 सितंबर 2020 की news पे आप जाकर देखेंगे तो यहां पर 21 मिनट 39 सेकंड पे ये टॉपिक आपको मिल जाएगा। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, चार फाउंडेशनल एग्रीमेंट है जो कि अभी कंप्लीट हो गए हैं, इससे हम लोग को बहुत ज्यादा फायदा है। और इसमें कुछ एग्रीमेंट है जिससे कि यूएसए को ज्यादा फायदा है, जैसे कि लिमाओ, लिमाओ एग्रीमेंट से यूएसए को थोड़ा ज्यादा फायदा है एज कंपेयर टू India. बाकी आप इस टॉपिक को देखेंगे तो आपको डिटेल में पूरी चीज क्रिस्टल क्लियर हो जाएगी कि ये चारों एग्रीमेंट जो है वो किस किस तरीके के हैं और किसके साथ ये डील करते हैं। बट अभी मत देखना, अभी पहले ये पूरा लेक्चर देख लो आप, उसके बाद पर कहीं पे नोट डाउन करते रहो कि आपको देखना नहीं तो पता लगे बाद में लेक्चर देखने के बाद भूल जाओ, राइट। तो इसलिए नोट डाउन करते रहा करो, जब भी मेरा लेक्चर देखो आप पेन और पेपर लेकर साथ में बैठा करो। तो हमारे defence partnership, defence relation India और यूएसए के बीच में जो है काफी ज्यादा अच्छे हो गए हैं, बढ़ गए हैं।
साथ ही साथ S T A one strategic trade authorisation ये यूनाइटेड स्टेट्स ने India को ग्रांट करी है। इस particular S T A strategic trade authorisation के चलते हम लोग इंटेलिजेंस शेयरिंग करेंगे यूनाइटेड स्टेट्स के साथ। और, और एक्चुअली ये चीज यूनाइटेड स्टेट्स ने कब ग्रांट करी थी? जब India और चाइना के बीच में भी इशू चल रहे थे। लद्दाख के अंदर हम लोग को स्टैंड ऑफ नहीं देखने को मिला था, दो हमारी आर्मी और चाइना की आर्मी आपस में एक दूसरे के सामने खड़ी हो गई थी, राइट। तो स्टैंड ऑफ हम लोग को देखने को मिला था। जो तो जब ये वाला इशू चल रहा था हमारा चाइना के साथ, और आप जानते हैं गाइस कि यूनाइटेड स्टेट्स और चाइना की बनती नहीं है, कट्टर दुश्मन दुश्मन ये एक दूसरे के देखने को मिलते हैं, राइट। तब क्या हुआ, यूनाइटेड स्टेट्स ने हम लोग को सपोर्ट प्रोवाइड किया कि हम आपको इंटेलिजेंस सपोर्ट जो है वो प्रोवाइड कराएंगे और आपको अगर कोई हथियार वगैरह चाहिए तो हम आपको प्रोवाइड करा देंगे, क्योंकि फुल सपोर्ट, डिफेंस का सपोर्ट जो है वो यूनाइटेड स्टेट्स India को प्रोवाइड करा रहा था इस S T A one strategic trade authorisation के तहत। तो ये चीज हम लोग को देखने को मिली थी जब एल ए सी पर चाइना और India के जो ट्रूप्स हैं, सोल्जर्स हैं, जब वो आमने सामने आ गए थे, स्टैंड ऑफ उनके बीच में देखने को मिला था। इसके अलावा क्वाड, क्वाड पर काफी बार मैंने आप लोग को पढ़ा भी चुका है, अभी क्वाड का मैंने यहाँ पर वो डाला नहीं है किस लेक्चर पे मैंने आपको क्वाड समझाया है। क्वाड्रिलेटरल डायलॉग के बारे में भी अपन ने डिस्कस किया था कि कई बार ये क्वाड्रिलेटरल डायलॉग्स हम लोग को देखने को मिले हैं, राइट। क्वाड कंट्रीज कौन सी कौन सी है, नीचे कमेंट बॉक्स पर उस कंट्री का आंसर लिखकर बताइए कि कौन सी कौन सी, नाम लिखकर बताइए कि कौन सी कौन सी कंट्रीज है, क्वाड के अंदर कौन सी कौन सी कंट्री आती है। चार कंट्रीज टोटल इसमें हम लोग को देखने को मिलती है, राइट। तो यूनाइटेड स्टेट्स ने बहुत ही सफलतापूर्वक क्वाड जो है उसकी मीटिंग कंडक्ट करवा करवा के एक अच्छा रिलेशन ये चारों कंट्रीज के बीच में बना लिया है। तो ये चार कंट्री कौन सी कौन सी है? United States, India, Japan, Australia. तो होपफुली आपने यही नाम लिखा होगा। तो ये चार कंट्री, और ये क्वाड के बारे में भी आपको पता होना चाहिए काफी अच्छे से कि क्वाड का काम क्या होता है कि इंडियन ओशियन और पैसिफिक ओशियन पर सिक्योरिटी को एनहेंस करना। एक्चुअली में क्वाड जो ग्रुप्स हैं, यानी कि ये जो चार कंट्री हैं, ये काउंटर करती हैं चाइना को, क्योंकि चाइना का हस्तक्षेप बहुत ज्यादा इस पैसिफिक और इंडियन ओशियन पे हम लोग को देखने को मिलता है। फॉर एन एग्जाम्पल, आप अगर मेंस का आंसर लिखेंगे तो साउथ चाइना सी का एग्जाम्पल जरूर लिखिएगा। जैसे कि आप देखते हैं कि साउथ चाइना सी को चाइना क्लेम करता है, चाइना बोलता है कि साउथ चाइना सी पूरा उसका है, राइट। और फिर वहां पर वो काफी सारी एक्टिविटीज इस प्रकार की करता है जिससे कि जो आइलैंड कंट्रीज है साउथ चाइना सी में उनको बड़ी परेशानियां होती हैं, राइट। तो इस प्रकार की हरकतें होती है। कई बार हम लोग को देखने को मिलता है कि चाइना की सबमरीन हो गई या फिर चाइना का कोई नेवल शिप हो गया, वेसल हो गया, वो ऑस्ट्रेलिया की तरफ आ जाता है, एकदम से वो ऑस्ट्रेलिया को थोड़ा सा जो है वो पैनिक कर देता है। तो ऐसी हरकतें भी चाइना की बहुत ज्यादा रिकॉर्ड की जाती है, नोटिस की जाती हैं। तो चाइना को काउंटर करने के लिए ये चार कंट्रीज हम लोग को देखने को मिलती है जिन्होंने ये ग्रुप बनाया, क्वाड ग्रुप, राइट। तो इसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए, डिटेल में पढ़ा चुका हूं ऑलरेडी। तो ये था गाइस पूरी ओवरऑल चीज जिसको आपको एक अच्छे से पता होना चाहिए India और यूएसए के बीच में क्या रिलेशन एट प्रेजेंट है। तो ये तीन चार चीजें ये वाली पता होनी चाहिए कि अभी अभी तक क्या अचीवमेंट हासिल किए हैं और अभी क्या किन चीजों पर काम करना बाकी है, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीजें हैं उन पर काम करना बाकी है, तो ये सब है। तो सिर्फ इतनी चीज आप अगर अपने मेंस में रिफ्लेक्ट कर दोगे ना तो ये करंट के साथ जो है वो आपका लिंक हो जाएगा पूरी चीजें, और आपका मेंस का आंसर बहुत खूबसूरत बनेगा, राइट। तो ये चीज है, तो इसके बारे में आपको आइडिया होना चाहिए। और बाकी जीएसपी के बारे में नोट्स यहाँ पर दिए हुए हैं, हालांकि आप जीएसपी के बारे में पूरी चीज यहाँ से पढ़ लीजिएगा, काफी डिटेल में मैंने आप लोग को एक्सप्लेन किया हुआ है, राइट। गाइस ये वाली news तो आप सभी लोग को ऑलरेडी पता होगी कि यूनाइटेड किंगडम के अंदर कोरोना वायरस के केसेस काफी तेजी से फैल रहे हैं। तो इसी पर अपन बात करेंगे कि कोरोना वायरस के केसेस यूके के अंदर क्यों फैल रहे हैं। तो साइंटिस्ट और रिसर्चर का कहना है कि एक नया, अ, कोरोना वायरस का वेरिएंट, एक नई उपजाति, इसकी डिस्कवरी हुई है, इसकी खोज हुई है। साइंटिस्ट रिसर्चर का कहना है कि ये काफी ज्यादा इसकी, अ, ट्रांसमिसिबिलिटी हम लोग को देखने को मिलती है, यानी कि काफी तेजी से ये फैल सक-, फैलता है। इसकी प्रॉपर्टी जो है, कैरेक्टरिस्टिक है एक नए वेरिएंट की कोरोना वायरस की कि वो काफी तेजी से फैलता है एज कंपेयर टू, अ, पुराने कोरोना वायरस के वेरिएंट के, राइट। तो ये चीज यहां पर बताई जा रही है। तो ये नया वेरिएंट कैसे सामने आया और क्या ये पॉसिबल है कि कोरोना वायरस का नया वेरिएंट आ सकता है? तो देखो इसके बारे में आपको पहले भी पढ़ा चुका हूं कि साइंटिस्ट और रिसर्चर कोरोना वायरस को इसलिए हरा नहीं पा रहे हैं क्योंकि कोरोना वायरस चेंज हो रहा है, यानी कि इसके जीनोम्स पे चेंजेस आ रहा है, राइट। देखो हर एक इंसान की जब बॉडी में ये, अ, जा रहा है कोरोना वायरस तो उसकी बॉडी के अकॉर्डिंग इसके अंदर चेंजेस आ रहा है, क्योंकि उसकी अडेप्टेबिलिटी ये एक्सेप्ट कर रहा है, यानी उसकी बॉडी के अंदर उसकी बॉडी को हार्म पहुंचाने के लिए वो अडॉप्ट कर रहा है, अ, अपने आप में जो है वो उसमें ग्रोथ हो रही है, डेवलपमेंट हो रहा है उसके जीनोम में, राइट। और जीनोम क्या आता है? जीनोम का मतलब होता है कंप्लीट सेट ऑफ डीएनए। और डीएनए के अंदर ही हम लोग को पूरी चीज देखने को मिलती है कि, अ, एक डी, किसी भी ऑर्ग-, लिविंग ऑर्गेनिज्म का जो डीएनए होता है उसी के थ्रू पता लगता है कि वो लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर क्या-क्या चीज है। क्योंकि मैंने आपको पहले भी पढ़ा चुका हूं, जब अपन जेनेटिक इंजीनियरिंग के बारे में डिस्कस कर रहे थे तब हमने बात करी थी कि साइंटिस्ट और रिसर्चर आज की रेट में जीन्स को चेंज कर सकते हैं, यानी कि एक बच्चा उस वो जब पैदा होगा, यानी कि अभी तक उसका बर्थ नहीं हुआ है, पैदा होगा या पैदा होगी एक बच्ची, तो एक बेबी है, तो उसकी आंख कैसे होगी, उसके बालों के कलर कैसे होंगे, अ, उसके स्किन का कलर कैसा होगा, राइट, और उसकी हाइट कैसी होगी, ये हर चीज पहले से डिसाइड की जा सकती है, राइट। और ये कैसे डिसाइड हो सकती है? जीनोम के अंदर मॉडिफिकेशन करके, यानी कि डीएनए में के अंदर मॉडिफिकेशन करके। और जीनोम जो होता है वो कंप्लीट सेट ऑफ डीएनए होता है, और उसी जीनोम के अंदर यानी कि एक जीनोम के अंदर पूरी इंफॉर्मेशन होती है, अ, कि वो लिविंग ऑर्गेनिज्म कैसा है, उसकी आंखों का कलर कैसा है, इवन उसका बिहेवियर कैसा है, हर चीज पता लग जाती है जीनोम को स्टडी करके। और कोरोना वायरस को हराना इसलिए मुश्किल हो रहा है क्योंकि कोरोना वायरस के अंदर जीनोम चेंज हो रहा है, यानी कि एक इंडिविजुअल के अंदर जो कोरोना वायरस डिटेक्ट हुआ और फिर दूसरे के अंदर जो कोरोना वायरस डिटेक्ट हुआ उसमें चेंजेस है, क्योंकि कोरोना वायरस जो है वो अडॉप्ट कर रहा है चीजों को। जैसे कि बॉडी के अंदर जब वो एंटर हो रहा है तो बॉडी के अंदर नुकसान पहुंचाने के लिए, इन्फेक्ट करने के लिए वो अपने आप को मजबूत बना रहा है, अडॉप्ट कर रहा है, राइट। जैसे कि फॉर एग्जांपल, और, और इसका बेहतरीन एग्जांपल देता हूं, जैसे ह्यूमन बीइंग, आज की रेट में जैसे हम लोग इंसान को देखते हैं, क्या पहले के समय पर अर्ली एजेस पर ऐसे इंसान हुआ करते थे? नहीं, राइट। काफी अर्ली मैन काफी अलग थे। उससे पहले कौन था? बंदर था, एप था, राइट। एप की पूंछ चली गई, फिर अर्ली मैन हम लोग को देखने को मिले, चेहरे पर चेंजेस आना शुरू हुए, बाल वगैरह जो है वो कम होना शुरू हुए, राइट, और भी काफी सारे चेंजेस आना शुरू हुए, बॉडी स्ट्रेट हो गई। तो ये क्या हुआ, धीरे धीरे करके लोगों ने एनवायरमेंट, यानी कि जो ह्यूमंस हैं उन्होंने एनवायरमेंट के अकॉर्डिंग अपने आप को अडॉप्ट किया। तो वैसे ही कोरोना वायरस का एनवायरमेंट कहां पर है? लोगों की बॉडी के अंदर है। तो वो क्या कर रहा है, इन्फेक्ट करने के लिए बॉडी को अपने आप को चेंज कर रहा है, अडॉप्ट कर रहा है। फिर जैसे जैसे वो स्प्रेड हो रहा है, फैल रहा है, उसके अंदर चेंजेस आते जा रहे हैं। तो यही चीज है कि कोरोना वायरस के अंदर बहुत जल्दी से चेंजेस आ रहे हैं और अभी जो ये चेंजेस देखने को मिले हैं इस प्रकार के ये 17 चेंजेस अभी तक हो चुके हैं, 17 चेंजेस कोरोना वायरस के अंदर। और यही एक वजह है इतनी फास्ट जो इसका म्यूटेशन हो रहा है, जिसके चलते साइंटिस्ट रिसर्चर इसको काबू नहीं कर पा रहे हैं, राइट। और अभी यूके के अंदर बताया जा रहा है कि एक नया वेरिएंट कोरोना वायरस का है जो कि काफी ज्यादा जनता को इन्फेक्ट कर रहा है। तो ये वाला एक आप लोग को पता होना चाहिए, इस चीज की जानकारी अच्छी होनी चाहिए कि क्यों इतनी तेजी से इन्फेक्ट कर रहा है। तो उसके पीछे का कारण कि जीनोम में उसके चेंजेस हो रहे हैं, म्यूटेशन हो रहा है, राइट। तो ये याद रखना आप। और कोरोना वायरस का म्यूटेंट स्ट्रेन जो हम लोग को देखने को मिल रहा है उसका नाम रखा गया है V U I two zero two zero one two slash zero one. और ये पहला वेरिएंट अंडर इन्वेस्टिगेशन हम लोग को देखने को मिला था December 2020 में। इसको डिफाइन किया गया है 17 चेंजेस का ये सेट है या फिर 17 म्यूटेशन का ये सेट हम लोग को देखने को मिलता है। और 13 December तक टोटल 1108 केसेस इस नए म्यूटेशन के या नए कोरोना वायरस वेरिएंट के पाए गए हैं, देखने को मिले हैं। और ज्यादा केसेस साउथ और ईस्ट इंग्लैंड में हैं। और ये हार्मफुल क्यों है? क्योंकि 70% ज्यादा इंफेक्शन ये कर सकता है, यानी कि तेजी से फैल सकता है एज कंपेयर टू पुराने कोरोना वायरस के स्ट्रेन के। ये वाला जो स्ट्रेन है ये 70% ज्यादा तेजी, तेजी से फैल सकता है, राइट, इन्फेक्शन जो है वो क्रिएट कर सकता है। तो ये वाली चीज यहां पर बताई जा रही है। और अभी हालांकि ये चीज साइंटिस्ट रिसर्चर के क्लेम कर रहे हैं कि अभी सिर्फ यूके के अंदर ही है ये, यूके के यानी कि दूसरे यूरोप के दूसरे कंट्री के अंदर ये अभी पहुंचा नहीं है, गया नहीं है। तो इसलिए फिर अभी पूरी फ्लाइट व्लाइट जो है वो बंद कर दी है यूके की, जिससे कि ये फैले ना, स्प्रेड ना हो, और इसको कंट्रोल करने के ऊपर अभी काम किया जा रहा है। तो ये बेसिक सी इंफॉर्मेशन है और आइडिया आप लोग को होना चाहिए इस टॉपिक से रिलेटेड। Sentinel Island के बारे में यहाँ पर बात करेंगे, काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग ये टॉपिक है गाइस। तो देखिए आप में से शायद काफी सारे लोग जानते होंगे Sentinel Island के बारे में, बट फिर भी अपन बात करेंगे इसके बारे में। सबसे पहले तो काम की चीज हो जाए कि देखो ये मैप से रिलेटेड डायरेक्टली यहाँ पर आपको कुछ इस प्रकार के क्वेश्चन बनेंगे कि ये Sentinel Island कहां पर है। तो पहली चीज अंडमान एंड निकोबार में। दूसरी चीज civil services किस प्रकार के क्वेश्चन पटकती है कि आप थोड़ा सा वीडियो को पॉज करके पूरे आइलैंड के नाम देखो, ठीक है। स्पेशली जैसे कि यहाँ पर सेडल पीक हम लोग को देखने को मिलती है, नॉर्थ अंडमान में ये सेडल पीक है। इसके अलावा पोर्ट ब्लेयर से ये वेस्ट की तरफ में है Sentinel Island. इसके अलावा लिटिल अंडमान इसके नीचे है, लोअर अंडमान इसके ऊपर है, कार निकोबार हम लोग को और नीचे दिखाई देता है। आपसे कैसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे कि तीन चार ये आइलैंड के नाम लिख दिए जाएंगे, जैसे कि लिटिल अंडमान, Sentinel Island, और आपसे लिख दिया जाएगा कि पोर्ट ब्लेयर, राइट, और पोर्ट ब्लेयर छोड़ो, Sentinel Island लिख दिया जाएगा, लोअर अंडमान लिख दिया जाएगा या लिटिल अंडमान लिख दिया जाएगा, और निकोबार, कार निकोबार लिख दिया जाएगा। फिर आपसे बोला जाएगा कि इसको अरेंज करो नॉर्थ टू साउथ में या साउथ टू नॉर्थ में, तो ऐसे क्वेश्चन आते हैं। तो इसलिए वीडियो को पॉज करो, जितने भी आइलैंड्स आपको दिखाई दे रहे हैं एक बार आइलैंड को पढ़ लो आप, और हमेशा इस प्रकार की चीजें आप पढ़ते रहा करो, क्योंकि जब आप ऐसी चीजें पढ़ते रहोगे, देखते रहोगे बार बार मैप को, तब क्या होगा, एग्जाम के समय पर इस मैप की पिक्चर आपके माइंड में तुरंत आ जाएगी, राइट, जैसे कि आप जो है वो सही आंसर जो है वो मार्क कर पाओगे। तो ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एक और फैक्ट याद रखना कि पोर्ट ब्लेयर से ये वेस्ट की तरफ है, ना कि ईस्ट की तरफ, क्योंकि कभी-कभी ऐसे भी क्वेश्चन आ सकते हैं आपकी अवेयरनेस को चेक करने के लिए कितने आप मतलब बिल्कुल ओपन माइंडेड से आप चीजों को पढ़ रहे हैं, तो उसको भी चेक करने के लिए, क्योंकि ये exam is all about awareness, क्योंकि आपके बाकायदा एग्जाम जो नोटिफिकेशन आता है उसको आप पढ़ोगे तो उसमें बाकायदा लिखा हुआ है कि एक व्यक्ति को प्रॉपर अवेयरनेस होनी चाहिए, उससे रिलेटेड ये एग्जाम है, राइट। तो हर चीज के बारे में आपको अवेयरनेस होनी चाहिए। तो ये मैप से रिलेटेड ऐसे क्वेश्चन आपसे बनेंगे, पूछे जाएंगे। अच्छा, Sentinel Island की बात करें तो गाइस दो साल पहले की घटना के बारे में शायद आप में से काफी सारे लोग जानते होंगे। एक अमेरिकन था जॉन एलन चाउ, ये गया था नॉर्थ Sentinel Island पे और वापस लौटकर नहीं आया। अब वापस लौटकर नहीं आया तो समझ रहे होगे आप कि मर गया है ये, अब जीवित नहीं है, यही माना जाएगा, राइट। और हुआ यह था एक्चुअली इस आइलैंड पर जाना किसी के लिए भी अलाउड नहीं है, सरकार ने प्रोटेक्शन दे रखी है। इस आइलैंड के पांच किलोमीटर तक भी समुद्र, यानी कि इस आइलैंड के आसपास पांच किलोमीटर तक का जो समुद्री एरिया जो है ना, वहां पर भी अगर कोई एंटर करता है बिना परमिशन के, तो परमिशन तो वैसे तो दी नहीं आती, बट फिर भी अगर कोई एंटर करता है तो उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाती है, राइट। यहां पर यह हुआ था कि इस व्यक्ति ने, जॉन एलन ने बेसिकली एक वहां के मछुआरे को पकड़ा, उसको पैसे दिए, ज्यादा पैसे का लालच दिया और उसको कहा कि मुझे वहां तक थोड़ा सा छोड़ दो। तो वैसे तो मछुआरा जो है वो पूरा नॉर्थ Sentinel Island तक जो है वो गया नहीं था, क्योंकि वो भी जानता था बहुत अच्छे से कि वहां पे अगर ये जाएगा तो फिर वापस नहीं आ पाएगा, क्योंकि वो जानता है इस आइलैंड के बारे में कि इस आइलैंड पर रहती हैं ऐसी जनजाति, ऐसी ट्राइबल ग्रुप्स हम लोग को देखने को मिलती हैं जो कि किसी को भी पसंद नहीं करती हैं कि कोई भी बाहरी व्यक्ति उनके पास आए, किसी को भी पसंद नहीं किया जाता इनके द्वारा। और वही हुआ कि ये व्यक्ति जो है अमेरिकन जो है वो यहां पर गया और यहां पर जाने के बाद वापस लौट कर कभी नहीं आया, उसको मार दिया गया, राइट। तो ये काफी डेंजरस ट्राइब के तौर पर भी जानी जाती हैं और सरकार ने हालांकि प्रोटेक्शन दे रखी है इन ट्राइबल ग्रुप को प्रोटेक्ट करने के लिए, कंजर्वेशन संरक्षण प्रोवाइड कराने के लिए वेरियस कानून हम लोग को देखने को मिलते हैं कि जिसके तहत यहां पर इस Sentinel Island के पांच किलोमीटर के रेंज पर कोई भी एंटर नहीं करेगा। हमारी जो कोस्ट गार्ड जो है, जो हमारी नेवल फोर्सेस वगैरह जो है वो यहाँ पर जाती हैं, निगरानी वगैरह करती हैं, देखती हैं, बट यहां पर एंटर किसी के द्वारा नहीं किया जाता। अगर एंटर करेंगे तो ये जो है वो स्वाभाविक सी बात है कि तीर कमान का उपयोग करते हैं या मार मार देंगे, राइट। हालांकि मार पाएंगे नहीं, बट हम लोग जो है वो इनकी, क्योंकि हमारी आर्मी तो ऑब्वियस सी बात है कि वेपन्स वगैरह उनके पास रहते हैं, बट हम लोग जो है वो आ, ये जो चाह रहे हैं कि इनको अकेले रहना है, आइसोलेशन में रहना है, तो उस चीज की रिस्पेक्ट करते हुए हमारी सरकार ने इनको प्रोटेक्शन प्रोवाइड की हुई है और इनको आइसोलेशन में रहने के लिए जो है वो दे दिया, यानी कि इनके साथ किसी प्रकार का हम लोग इंटरफेरेंस नहीं करते, इनको जैसा रहना है वैसा इनके रहने का इनका जो अधिकार है तो उसको हम लोग सम्मान करते हुए उनको अकेला जो है वो छोड़ दिया हम लोगों ने, राइट। और मैं आपको एक और चीज बताऊं कि जब सुनामी आई थी India के अंदर, तब उस समय हमारे जो हेलीकॉप्टर्स थे वो ऊपर देखने गए थे कि ये ठीक है कि नहीं है, तो ये हेलीकॉप्टर्स के ऊपर जो है वो तीर कमान मारते हुए जो है वो कैप्चर हुए थे, यानी कि वो तीर वीर मार रहे थे, उनको डर लग रहा था कि यार ये कौन आ गया। और मैं आपको एक और चीज बता दूं गाइस कि यहां पर ये जिस प्रकार से अपना जीवन व्यतीत करते हैं, बिल्कुल सेम वैसा ही जीवन जैसा अर्ली मैन्स व्यतीत करते थे ना, वैसे ही इनका आज की डेट में भी जीवन है। यहाँ पर कोई स्मार्टफोन नहीं है, इवन कपड़े तक जो है वो ये नहीं पहनते, जो मॉडर्न ह्यूमंस जो कपड़े पहनते हैं वैसे नहीं पहनते ये। और इवन खाना ये पका के खाते हैं या डायरेक्ट जो है वो मार के खाते हैं, उसके बारे में भी पता नहीं है, राइट, क्योंकि इनके बारे में कोई नहीं जानता है। जो भी इंफॉर्मेशन वो ऊपरी ऊपरी तौर पर है, एग्जैक्टली किसी को नहीं पता कि ये किस प्रकार से अपना जीवन व्यतीत करते हैं, क्योंकि इंटरफेरेंस ही नहीं हो पाया कभी और इन्होंने आने ही नहीं दिया, और हम लोग भी उसी चीज की रिस्पेक्ट करते हैं, इसलिए इस आइलैंड को प्रोटेक्ट करके रखा हुआ है। काफी फेमस ये आइलैंड है ऑल ओवर द वर्ल्ड, और ये जनजाति काफी फेमस है, सेंटिनलीज। सेंटिनलीज जनजाति आप लोग को थोड़ा सा पता होना चाहिए, Sentinel Island पर रहने वाली ये जनजाति है, ट्रैवल ग्रुप हम लोग को देखने को मिलता है। और अभी ये टॉपिक क्यों आया news में, तो उस पर आप थोड़ी चर्चा करते हैं। तो एंथ्रोपोलॉजिकल सर्वे ऑफ India का एक पॉलिसी डॉक्यूमेंट आया है, इस डॉक्यूमेंट ने वार्निंग दी है कि किसी भी प्रकार की कमर्शियल एक्टिविटी के लिए अगर यहां पर अंडमान एंड निकोबार आइलैंड पे अगर अपन जाएंगे, स्पेशली Sentinel Island पे कोई भी कमर्शियल एक्टिविटी होगी तो यहां पर रहने वाली जनजाति जो है उसके लिए खतरा है। अब किस प्रकार के खतरे हैं तो उस पर भी अपन डिटेल पे बात करेंगे। तो ये पॉलिसी डॉक्यूमेंट दो सालों के बाद आया जब American national John Allen Chau, जिसके बारे में आपको बता रहा था कि ये गया था उस आइलैंड पे, वापस लौट के नहीं आया, तो उसके मरने के बाद, मरने के दो सालों के बाद ये डॉक्यूमेंट सामने आया। तो सेंटिनलीज, सेंटिनलीज आपको याद रखना, ये जनजाति का नाम है सेंटिनलीज। ये अपने आप को अकेले में रखती हैं, आइसोलेटेड रखती हैं ये जनजाति अपने आप को, इनके बारे में किसी को कोई इंफॉर्मेशन नहीं है, पता नहीं है, जैसे मैंने आपको बताया। और ये पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप की कैटेगरी में हम लोग को देखने को मिलती है। अब पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप कौन होते हैं? तो जो ट्राइबल ग्रुप्स हैं, ट्राइब्स जो हैं, उनमें से भी और सबसे पिछड़ी जो ट्राइब्स हैं वो ये पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप हम लोग को नजर आती हैं। तो टोटल हमारी कंट्री में कितनी पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप है तो उसका भी आपको आइडिया होना चाहिए, 75 है टोटल, याद रखिएगा 75। उनमें से एक ये है, और अंडमान एंड निकोबार में जो पांच ट्राइबल ग्रुप है उनमें से भी ये एक है। तो ये पांच ट्राइबल ग्रुप्स के नाम याद रखना जो अंडमान एंड निकोबार आइलैंड पे हैं, एक ग्रेट अंडा अंडमानीज, ओंगे, जारावा और शॉम्पीन्स, राइट। और उसके बाद ये सेंटिनलीज हम लोग को देखने को मिलती है। तो ये वाली चीज भी आप लोग को थोड़ी सी पता होनी चाहिए इसके बारे में। और सरकार ने वेरियस स्टेप्स लिए हुए हैं इनको प्रोटेक्शन देने के लिए, जैसे मैंने आपको बताया कि नॉर्थ Sentinel Island के पांच किलोमीटर के एरिया तक कोई भी एंटर नहीं कर सकेगा, क्योंकि उसको एक ट्राइबल रिजर्व के तौर पर नोटिफाई किया हुआ है उस पूरे एरिया को। और सरकार इनके लाइफस्टाइल का जो तरीका है, वे है, उसको रिस्पेक्ट करती है, यानी कि ये जो चाहते हैं कि इनके पास कोई भी ना आए तो उस चीज को सरकार के द्वारा रिस्पेक्ट किया जाता है। और एक चीज हम लोगों ने अडॉप्ट करी है, एक प्रैक्टिस अडॉप्ट करी है, eyes on and hands off, मतलब देखो किंतु छेड़ो मत। ये प्रैक्टिस हम लोगों ने अडॉप्ट करी है और इसी के तहत हम लोग उनको सेफगार्ड कर रहे हैं, प्रोटेक्शन, संरक्षण जो है वो प्रोवाइड करा रहे हैं। शिप्स और हमारे एयरक्राफ्ट जो है कोस्ट गार्ड के, मरीन पुलिस जो हम लोग को देखने को मिलती है, तो वो यहाँ पर चक्कर लगाती हैं, देखती हैं, राइट, कि किसी प्रकार से कोई उल्लंघन तो नहीं कर रहा है, यहाँ पर कोई आ तो नहीं रहा है, तो उस चीज को देखा जाता है और इनको प्रोटेक्शन प्रोवाइड की जाती है, राइट। और ये जो अभी पॉलिसी डॉक्यूमेंट सामने आया है, इस डॉक्यूमेंट ने बताया है कि अगर यहाँ पर किसी भी प्रकार की कमर्शियल या स्ट्रेटेजिक एक्टिविटी कंडक्ट की जाती है, किसी प्रकार के लाभ के लिए, कमर्शियल या स्ट्रेटेजिक लाभ के लिए, तो ये Sentinel Island पर रहने वाली जो जनजाति हैं उनको बहुत ज्यादा खतरा है और इतना खतरा है कि इनकी मौत तक हो सकती है, पूरी तरह से समाप्त हो सकते हैं। तो ये चीज यहां पर बताई गई है। अब क्यों समाप्त हो सकते हैं, तो उसके पीछे का भी एक इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बताता हूं जिसके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। तो देखिए, सबसे मेन इंपॉर्टेंट चीज है जर्म्स। इनको जर्म्स लग सकते हैं। कैसे गाइस, देखो हम आज की रेट में जिस जगह पर रह रहे हैं ना, उस जगह पर हवा में इतने सारे कीटाणु हैं, इतने सारे जर्म्स, आप सभी लोग जानते हैं, राइट, कि मतलब बहुत सारे हैं, बहुत सारे हम लोग को देखने को मिलते हैं, बट हमें कुछ नहीं होता। क्यों कुछ नहीं होता? क्योंकि हमारी बॉडी ने अडॉप्ट कर लिया। अभी थोड़ी देर पहले म्यूटेशन के बारे में मैंने आपको पढ़ाया था, सेम वही चीज है, हमारी बॉडी यूज टू हो गई है, अडॉप्ट कर लिया हमारी बॉडी ने इस प्रकार के जर्म्स को। हमारी बॉडी जो है वो इस प्रकार के जर्म्स से फाइट कर सकती है, हमारा इम्यून सिस्टम इस प्रकार के जर्म को पहचानता है, फाइट कर सकता है, राइट। बट अगर एक कॉमन कोल्ड भी अगर हो गया ना किसी इंसान को, यानी कि कोई एक विजिटर है, टूरिस्ट है, अगर उसको कोई परेशानी है, कॉमन कोल्ड यानी कि फ्लू ही क्यों ना हो, यानी कि सर्दी खांसी क्यों ना हो, वो अगर वहां पहुंच गया Sentinel Island पे और उसने इस जर्म को स्प्रेड कर दिया, तो Sentinel Island पे रहने वाली जो प्रजाति है वो भी मर सकती हैं। तो कोई अगर इनके पास अभी जाएगा ना मॉडर्न ह्यूमन, तो वो उनके लिए नुकसानदायक हो सकता है, उनकी पूरी पॉपुलेशन वाइप आउट हो सकती है, समाप्त हो सकती है, सिर्फ एक कॉमन कोल्ड फ्लू के कारण। समझ पा रहे हो आप? तो इस चीज को भी आपको समझना जरूरी है, आपके आंसर में ये वाली चीज भी रिफ्लेक्ट होनी चाहिए। और इन्होंने कोई भी एडवांसमेंट नहीं किया, साठ साल से ज्यादा हो गया, जैसे जो अर्ली मैन रहते थे वैसे ही ये आज की रेट में रह रहे हैं। और कहा जाता है वैसे कि मछलियों पर और कोकोनट पर ये सर्वाइव करते हैं, मछली को खाते हैं, कोकोनट को खाते हैं, बट उसके बारे में भी एग्जैक्टली पता नहीं कि और भी क्या क्या चीजें खाते हैं, पका के खाते हैं या कच्चा खाते हैं, वो भी कुछ नहीं पता, राइट। तो ये चीज है। और 1960 से इन्होंने बार बार ये चीज दिखाने की कोशिश करी है कि इनको आइसोलेशन पे रहना है, एकांत में ही रहना है, क्योंकि इन्होंने आक्रमण किया हुआ है। हम लोगों ने जब भी इनके पास जाने की कोशिश करी, सरकार ने आ, सामने वालों ने तीर कमान चलाना शुरू कर दिया, तो हम लोग वापस हो गए, राइट। क्यों? क्योंकि हालांकि देखो हमारी इंडियन नेवी तो ऑब्वियस बात है गाइस कि आप जानते हो कि हमारे जो कोस्टल गार्ड है, इंडियन नेवी है, हमारे पास वेपन्स है, हम लोग जो है वो जाकर इनको कंट्रोल कर सकते हैं। बट सरकार ने ये चीज सोचा कि अगर ये खुद ही जनजाति जो है वो खुद ही किसी को इन्वाइट नहीं करना चाहती है, किसी के साथ घुल मिलना नहीं चाहती, कॉन्टेक्ट नहीं रखना चाहती है, तो हम क्यों परेशान करें उनको, राइट। तो ये वाली चीज है। इसके अलावा कुछ बेसिकली कानून जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए जिसके तहत इनको संरक्षण दी हुई है, Andaman and Nicobar island regulation 1956, schedule caste schedule tribes prevention of atrocity act 1989, very important, और इस पर अभी अमेंडमेंट भी हम लोग को देखने को मिला है 2019 में, तो वाली चीज भी आपको पता होनी चाहिए। Restriction under foreigners restricted area order 1963, visa manual condition या passport act 1920, Indian forest act 1927, wild life protection act 1972, इस पर्टिकुलर इन कानूनों के तहत यहां पर संरक्षण जो है वो दी हुई है। तो ये पूरी चीज है गाइस इस पर्टिकुलर टॉपिक से रिलेटेड, जिसके बारे में एक आपको अच्छी जानकारी होनी चाहिए। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, तो मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है और इवन प्रीलिम्स के लिए जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स थे वो मैंने आपके सामने रखे हैं, right. Jal Shakti Abhiyan second catch the rain awareness campaign ये हम लोग को देखने को मिल रहा है। इसको नेशनल वाटर मिशन के द्वारा लॉन्च किया गया है, किसके कोलैबोरेशन के साथ? नेहरू युवा केंद्र संगठन के कोलैबोरेशन के साथ। रेन वाटर हार्वेस्टिंग को प्रमोट करने के लिए ये कैंपेन है। आप हालांकि ये फोटो को देखकर ही समझ गए होंगे कि बारिश का पानी जो गिरता है तो उसको कलेक्ट करना है, रेन वाटर हार्वेस्टिंग करनी है जिससे कि उपयोग में उसको लिया जा सके। और इसकी जो टैगलाइन है वो है catch the rain where it falls when it falls. बारिश के पानी का संरक्षण जहां भी संभव हो, जैसे भी संभव हो, ये इसकी टैगलाइन के तौर पर हम लोग को देखने को मिल रही है। तो ये बेसिक सा फैक्ट है। गाइस बात करेंगे शिगेला इंफेक्शन के बारे में। तो अभी केरला के अंदर कोझिकोडे में ये शिगेला इंफेक्शन के छह केसेस सामने आए हैं। सिर्फ छह केसेस ने हेल्थ ऑफिशियल को मजबूर कर दिया है इमरजेंसी मीटिंग कंडक्ट करने में। तो छह केसेस के कारण अगर इमरजेंसी मीटिंग कंडक्ट हो रही है तो आप इसकी गंभीरता को सोच ही सकते हो कि कितना ज्यादा डेंजरस ये पर्टिकुलर ये इंफेक्शन हम लोग को देखने को मिल रहा है, राइट। शिगेला इंफेक्शन छह केसेस ने इमरजेंसी मीटिंग लेकर आ गई है। तो इस पर अपन थोड़ी सी बात करेंगे। शिगेलोसिस या फिर शिगेला इंफेक्शन इसको कहते हैं। इंटेस्टीनल इंफेक्शन होता है, ये पेट का इंफेक्शन होता है, राइट। एक जीनस बैक्टीरिया का है जिसको अपन कहते हैं शिगेला, उसी के कारण ये होता है, शिगेला बैक्टीरिया के कारण, राइट। और प्राइम पैथोजन है जिसके कारण डायरिया होता है। Fluctuating between moderate and severe symptoms इसके दिखाई देते हैं डायरिया के, यानी कि गंभीर भी डायरिया हो सकता है। और मैं आपको बता दूंगा इस डायरिया एक ऐसी प्रॉब्लम है, ऐसा इशू है जिस जो कि प्रिवेंटेबल है, जिसको प्रिवेंट किया जा सकता है, बट फिर भी उसके कारण लोगों की मौत तक हो जाती है, राइट। इसके अलावा आगे की बात करें तो अफ्रीका और साउथ एशियन रीजन के बच्चों में ज्यादातर ये इंफेक्शन हम लोग को देखने को मिलता है, शिगेला इंफेक्शन।
किस प्रकार से ये स्प्रेड होता है? तो ये जो बैक्टीरिया है बॉडी के अंदर आते हैं, बॉडी के अंदर आकर एपिथेलियल लाइनिंग जो कोलन की होती है उसको ये अटैक करते हैं। अभी मैं यहां पर आपको एपिथेलियल लाइनिंग भी दिखा देता हूं जिससे कि अच्छे से पूरी चीज क्लियर हो जाए। ये स्मॉल इंटेस्टाइन है, स्मॉल इंटेस्टाइन में जो ये लाइनिंग, लाइनिंग जो पूरी हम लोग को देखने को मिलती है उसको कोलन बोला जाता है, राइट, कोलन। और ये कोलन की आपको इस प्रकार से लेयर दिखाई दे रही है और सबसे पहली जो लेयर उसकी होती है वो एपिथेलियम होती है, राइट, ये वाली लेयर सबसे पहली वाली लेयर हम लोग को देखने को मिलती है। तो उसको ये अटैक करता है, उसमें अंदर जाता है, अटैक कर देता है। अटैक करने के बाद सूजन हो जाती है सेल्स में, राइट, सेल्स जो है वो सूज जाते हैं और सेल्स डिस्ट्रक्ट हो जाते हैं यहाँ के। तो इस प्रकार से ये अटैक करता है। और कहा जाता है कि सिर्फ कुछ चंद ही ये जो बैक्टीरिया हम लोग को देखने को मिलते हैं, शिगेला बैक्टीरिया, ये एक इंसान को बीमार कर सकते हैं और काफी बीमार कर सकते हैं, राइट, कुछ चंद ही बैक्टीरिया। तो ये वाली चीज है। और ये इन्फेक्शन जो है वो पर्सन टू पर्सन स्प्रेड होता है, राइट, फैलता पर्सन टू पर्सन है। और अभी इसको रोकने के लिए एक इमरजेंसी मीटिंग बिठाई की बैठक हम लोग को देखने को मिली है, तो इसलिए ये टॉपिक news में था। तो शिगेला इन्फेक्शन से रिलेटेड सिर्फ इतनी सी चीज आप लोग को पता होनी चाहिए। गाइस, क्वेश्चन आ सकता है कि किस पर्टिकुलर स्टेट के अंदर ढाई लाख से ज्यादा मामले सेटल किए गए हैं अभी रिसेंटली, तो वो स्टेट है कर्नाटका। और एक फैक्ट और याद रखना, एक ही दिन में ये मामले सेटल हुए हैं, 2.16 लाख केसेस एक दिन में, ऑन अ सिंगल डे। एक मेगा अदालत हम लोग को देखने को मिली थी, बैठी थी लोक अदालत, लोक अदालत की मेगा लोक अदालत 19 December को, और एक ही दिन में दो लाख इकसठ हजार आठ सौ बयासी, two lakh sixty one thousand eight hundred and eighty two मामले जो है वो सेटल हुए हैं। मामलों का निपटारा हम लोग को देखने को मिला है। काफी बिग अचीवमेंट है ये हमारी कंट्री के अंदर। हम लोग जो बात करते हैं ना, इवन मेंस में भी क्वेश्चन आता है कि केसेस कितने ज्यादा पेंडिंग है, तो उसमें आप ये वाली चीज लिखिएगा इस प्रकार का अगर क्वेश्चन आता है तो, कि एक बिग अचीवमेंट है हमारे लिए। और केसेस रिजॉल्व होने से क्या फायदा मिलता है गाइस? एक तो देखो जो भी लोग होते हैं उनको राहत मिल जाती है, यानी कि जो भी विक्टिम्स वगैरह होते हैं इतने समय से केस लड़ रहे होते हैं उनको राहत मिल जाती है, न्याय मिल जाता है, ये तो एक बड़ी चीज है। दूसरी बात, सरकार का भी फायदा होता है, पैसे आते हैं, राइट, सरकार के पास कैसे पैसे आते हैं? काफी सारे ऐसे मामले होते हैं जो कि फाइन वगैरह से रिलेटेड हम लोग को देखने को मिलते हैं, राइट, एक्सीडेंट का मामला हो गया या किसी भी चीज का मामला हो गया, तो फाइन वगैरह से रिलेटेड हम लोग को होते हैं ना कि सरकार जो है वो फाइन वगैरह चार्ज करती है, लोग जो है वो फिर उस फाइन को नहीं देते हैं, केस वगैरह लड़ते रहते हैं। तो उससे जब केस रिजॉल्व होते हैं तो फाइनली सरकार को ही फायदा होता है कि सामने वाले को फाइन पे करना होता है। तो अभी जो कर्नाटक के अंदर ये हुआ है, कर्नाटक के अंदर ये हिस्ट्री हम लोग को देखने को मिली, हिस्ट्री रचाई गई है कर्नाटका के अंदर इतने भारी केसेस, यानी कि दो लाख इकसठ हजार से ज्यादा केसेस जो है वो रिजॉल्व हुए एक ही दिन में। उससे बताया जा रहा है कि टोटल 669.95 करोड़ रुपीस कंपनसेशन के तौर पर या सेटलमेंट अमाउंट के तौर पर देखने को मिले हैं और साथ ही साथ स्टेट एक्सचेकर को 41.45 करोड़ रुपए का रेवेन्यू जनरेट हुआ है फाइन्स वगैरह के थ्रू। तो ये देखिए एक ह्यूज अचीवमेंट के तौर पर हम लोग को देखने को मिल रहा है ये वाली चीज। तो ये फैक्ट याद रखिएगा आप। इसके अलावा लोक अदालत, लोक अदालत क्या होता है इसके बारे में आप लोग को अच्छी जानकारी होनी चाहिए। ये जीएस पेपर 2 में एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इतनी बड़ी चीज हुई है तो डेफिनेटली लोक अदालत से रिलेटेड भी आपसे कुछ चीजें पूछी जा सकती है। तो इस टॉपिक को मैं आपको ऑलरेडी कवर करा चुका हूं। 29 सितंबर 2020 के lecture में ये टॉपिक आपको मिल जाएगा। 1 मिनट 34 सेकंड पे ये टॉपिक आपका ओपन होता है, शुरू होता है, राइट। तो ये आप जरूर देख लीजिएगा। हालांकि इसके नोट्स यहाँ पर है, आप चाहें तो वीडियो को पॉज करके ये नोट्स जो है वो पढ़ सकते हैं आप चाहें तो, राइट। और बाकी जरूरी नहीं आप वो पूरा lecture जो है वो देखिएगा, आपको पूरी चीज जो है वो क्रिस्टल क्लियर हो जाएगी। हर एक चीज मैंने इसके बारे में डिटेल में एक्सप्लेन करी हुई है लोक अदालत के बारे में। गाइज ये एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसके बारे में अपन डिस्कस करेंगे। पार्लियामेंट्री पैनल की एक रिपोर्ट सामने आई है Covid-19 मैनेजमेंट की। अब देखिए यहां पर आपको किस चीज में स्पेशली फोकस रखना है कि समस्याओं के ऊपर, क्योंकि इस रिपोर्ट के अंदर जो हमारी कंट्री में कोरोना वायरस के समय पर जो कुछ समस्याएं सामने आई हैं उसको हाईलाइट किया है, उसको रिजॉल्व करने की बात करी है। तो आपको मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से ध्यान में रखना है कि क्या-क्या इशू हमारी कंट्री में देखने को मिले हैं, राइट, क्योंकि उसको रिजॉल्व करने की ही इन्होंने बात करी है, बट इश्यूज के बारे में आपको एग्जैक्टली पता होना चाहिए। तो देखो मैं इश्यूज के बारे में आपको पहले पॉइंट बाय पॉइंट बताता हूं, फिर अपन बात करेंगे कि इस पार्लियामेंट्री कमेटी ने जो है वो, अ, किस चीज का रिकमेंडेशन दिया। तो देखो गाइस, प्राइवेट हॉस्पिटल्स के अंदर काफी ज्यादा मनमानी चल रही थी, काफी बुरी हरकत ये देखने को मिली, जैसे कि मूवी होती है ना, मूवी थिएटर वगैरह हम लोग को देखने को मिलता है, कोई सुपर डुपर हिट मूवी लगती है और जिसकी, अ, टिकटें जो है वो एकदम से बिक जाती हैं, हाउसफुल हो जाती हैं। बट आपको पता होगा इसकी या तो थिएटर वाले जो होते हैं या फिर कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कुछ, अ, टिकट्स को पहले से रिजर्व करा, करा लेते हैं और फिर उसके बाद उस टिकट को शो वाले दिन लोगों को ब्लैक में बेचते हैं, राइट। वैसे ही कुछ यहां पर हो रहा था। कोरोना वायरस के पेशेंट जब आ रहे थे हॉस्पिटल्स के अंदर, तब उनके परिवार वालों को महंगे रेट में, अ, अ, बेड्स बेचे जा रहे थे। यानी कि कहा जा रहा था कि बेड्स हमारे पास अवेलेबल हैं और रिजर्व बेड्स नहीं है, पहले से है, इसका रिजर्वेशन हो चुका है, बट आपको ये मिल जाएंगे, बट उसकी आपको एक्स्ट्रा कीमत चुकानी होगी। तो देखिए कितनी बुरी बात हम लोग को देखने को मिली कि किसी को इलाज कराना है उसके लिए अगर उसको बेड चाहिए तो ज्यादा पैसे देने पड़ रहे हैं, यानी कि पैसे वाले का इलाज हो रहा है, जो बेचारा गरीब है वहां पर वो मर जाए। सोचने वाली बात है कितनी बुरी है ये, राइट। और इसके अलावा मेडिसिन, दवाइयां बहुत ज्यादा की हाई रेट्स में बेची जा रही थी, लोगों को जो है वो बेवकूफ बनाया जा रहा था, कहा जा रहा था कि महंगी रेट ब्रांडेड दवाइयां उनको दी जा रही थी। मतलब डॉक्टर्स ऑब्वियसली बात है, डॉक्टर जो दवाई लिखेगा वो पे, पेशेंट्स को खरीदनी पड़ती है, तो उनको महंगी दवाई जो है वो दी जा रही थी। और ऐसी दवाई जो कि आपने कई बार नोटिस किया होगा कि जो कभी भी आप प्राइवेट हॉस्पिटल वगैरह जाओ, क्लिनिक्स वगैरह जाओ, तो जो डॉक्टर जो दवाई लिखते हैं, बहुत सारे केसेस में ऐसी होता है कि आप पूरी अपनी सिटी में घूम लोगे, वो दवाई आपको कहीं नहीं मिलेगी, सिर्फ उस डॉक्टर के क्लिनिक के बाहर जो उसने मेडिकल खोल कर रखा होगा सिर्फ वहीं पर मिलेंगी। तो ये कमाने का एक और तरीका होता है डॉक्टरों का।
तो ये चीज है। तो इस प्रकार की भी नीच हरकत जो है वो देखने को यहाँ पर मिली हमारी कंट्री के अंदर। साथ ही साथ स्कूल्स वगैरह बंद थे, तो स्कूल बंद थे तो उस बीच बच्चों को मिड डे मील जो है वो नहीं प्रोवाइड किया जा रहा था। बट हालांकि काफी सारी स्टेट्स के अंदर ये चीज देखने को मिली कि बच्चों के घरों तक उनको खाना जो है वो पहुंचाया गया। तो ये काफी अच्छा काम किया गया था सरकार, अलग अलग स्टेट की सरकारों ने, बट ये हर जगह नहीं था। तो ये वाला भी एक इशू जो है वो सामने नजर आया था। इसके अलावा मेडिकल इंश्योरेंस, जैसे कि लोगों का जो मेडिकल इंश्योरेंस होता है ना, अगर इनिशियल फेज में ये हुआ था कोरोना वायरस के कि जिस भी इंडिविजुअल को कोरोना वायरस हुआ था तो उसको उसका मेडिकल इंश्योरेंस नहीं करवाया जा रहा था, यानी कि मेडिकल इंश्योरेंस कंपनी जो है वो मना कर रही थी कि वो क्लेम जो है वो नहीं कर पाएंगे, यानी कि क्लेम इसमें नहीं दिया जाएगा मेडिकल इंश्योरेंस का, ये इसके तहत नहीं आता। तो ये वाली ये वाली बड़ी गड़बड़ी हो गई थी लोगों के बीच में। तो लोग लोग वैसे ही ऑलरेडी जिन्होंने मेडिकल इंश्योरेंस करा रखा था वो भी काफी परेशान थे, क्योंकि उनका भी पैसा लग रहा था। मेडिकल इंश्योरेंस में इंसान सेफ फील करता है ना कि कल को कुछ भी हो जाए उसकी हेल्थ वगैरह को, तो एटलीस्ट इंश्योरेंस कंपनी है वो उनका ख्याल रख लेंगी फाइनेंस वगैरह का। बट यहाँ पर वो भी दिक्कत हो गई। तो ऐसी स्थिति इश्यूज हम लोग को देखने को मिले थे, राइट। तो इसी पर ही जो है वो यहाँ पर एक पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी हम लोग को देखने को मिली थी होम अफेयर्स की। तो उन्होंने अपनी रिपोर्ट सबमिट करी है, उसमें क्या क्या चीजों के बारे में बताया। एक तो बताया गया है कि कॉम्प्रिहेंसिव पब्लिक हेल्थ एक्ट लाना चाहिए, व्यापक सार्वजनिक स्वास्थ्य अधिनियम को लागू करना चाहिए, जिसमें सुटेबल लीगल प्रोविजंस हो, कानूनी प्रावधान जिसमें हम लोग को देखने को मिले, जो कि प्राइवेट हॉस्पिटल्स के ऊपर चेक्स एंड कंट्रोल रख सकें पेंडेमिक के समय पर। और ब्लैक मार्केटिंग को कर्ब करने के लिए वही चीज मैंने आपको बताई थी कि जिस प्रकार से दवाइयां बेची जा रही थी हायर प्राइसेस में, ज्यादा पैसों में, हॉस्पिटल के बेड्स जो है वो बेचे जा रहे थे, तो ऐसी चीजें थी, उस पर कंट्रोल करने का काम करना चाहिए। तो इस प्रकार की कुछ स्ट्रेटेजी जो है वो बनाई जाए, तो इस पर रिकमेंडेशन दिया गया। लोगों को अवेयर किया जाए कि सस्ती दवाइयां भी मार्केट में अवेलेबल हैं, लोग महंगी दवाइयों के पीछे ना जाए, राइट। तो इस इससे रिलेटेड अवेयरनेस कैंपेन जो है वो लानी चाहिए, तो इसका रिकमेंडेशन दिया, राइट, जिससे कि लोग बाग ज्यादा अपने पैसे ना खर्च करें एक्सपेंसिव ड्रग्स में, एक्सपेंसिव दवाइयों में। उनको बताया जाए कि कोरोना वायरस के सिम्टम्स को ट्रीट करने के लिए चीप जेनरिक दवाइयां भी हैं मौजूद, राइट। इसके अलावा सभी हॉस्पिटल्स के ऊपर निगरानी रखनी चाहिए, अगर वो इंश्योरेंस क्लेम्स वगैरह को रिफ्यूज करते हैं तो उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई करनी चाहिए। तो ये वाली चीज यहां पर मेंशन की गई। यहां पर कहा गया कि आने वाले समय में, फ्यूचर में अगर पेंडेमिक लाइक सिचुएशन आती है, राइट, यानी कि कोरोना वायरस जैसी सिचुएशन अगर आती है तो उसको हैंडल करने के लिए, मैनेज करने के लिए एक सेपरेट विंग तैयार की जाए, एक विशेषज्ञ विंग तैयार की जाए नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के तहत, राइट, और उनको प्रॉपर तरीके से ट्रेन किया जाए जिससे कि आने वाले समय में पेंडेमिक को ये स्पेशल विंग जो है वो कंट्रोल कर सके, राइट। तो ये वाली चीज है। इसके अलावा सोशल स्टिग्मा को अवॉइड करने के लिए जो है वो वेरियस मेजर्स लेने चाहिए। सोशल स्टिग्मा जैसे कि कई बार आपको पता होगा इसकी लोग बता नहीं रहे कि उनको कोरोना वायरस हो गया या उनके फैमिली के किसी मेंबर को हो गया है, राइट। वो इसलिए नहीं बता रहे हैं कि एक तो डर बैठा हुआ है, लोगों को लगता है कि पकड़ के जो है वो ले जाएंगे हॉस्पिटल वाले, भर्ती कर लेंगे और फिर मार देंगे, ऐसी भी डर है लोगों के बीच में, राइट। जैसे आपने कई बार देखा भी होगा, इवन मैंने पर्सनली दो तीन लोगों से सुना भी ये वाली बात कि कोरोना वायरस हो जाए तो बताना मत किसी को, चुपचाप रहना घर के अंदर रह सको तो, बाकी किसी को बताना मत, बता दोगे तो फिर दिक्कत हो जाएगी, हॉस्पिटल वाले आकर ले, ले जाएंगे। तो ऐसी चीजें, ऐसे डर जो है वो पब्लिक के बीच में है, तो उसको दूर करने के लिए वेरियस सरकार जो है वो मेजर लेकर आए, अवेयरनेस वगैरह जो है वो क्रिएट करे, राइट। और इसके अलावा जो भी प्रॉब्लम्स फेस कर रहे हैं किसान, नॉन कॉर्पोरेट की फील्ड के जो लोग हैं, non farmers, small micro enterprises, जिनको लोन मिलने में परेशानी हो रही है, तो वो वाली प्रॉब्लम्स भी उनकी रिजॉल्व हो जाए, तो इस पर काम किया जाए। तो ये सब चीजें जो है वो यहाँ पर बताई गई हैं इस पर्टिकुलर पैनल की रिपोर्ट के अंदर, राइट। तो जिसके बारे में आपको एक अच्छी जानकारी होनी चाहिए। तो बट स्पेशली यहाँ पर मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से ये तो मेजर्स के बारे में मैंने आपको बता दी, ये आप लिखेंगे सजेशन के तौर पर कि पार्लियामेंट्री रिपोर्ट की ये सजेशन और ये पॉइंट्स वाइज आप लिख देंगे। बट वो कब लिख पाएंगे आप, जब पहले आपको इश्यूज के बारे में पता होगा कि क्या क्या इश्यूज हमारी कंट्री में देखने को मिले हैं। तो वो इश्यूज मैंने इसलिए आपको स्टार्टिंग में पहले ही पॉइंट वाइज जो है वो क्लियर कर दिया है, जिससे कि आप अपने मेंस में रिफ्लेक्ट कर सकें ये सब चीजें, ठीक है ना। तो ये था पूरा ओवरऑल टॉपिक। गाइज आपसे एक क्वेश्चन है, नीचे कमेंट बॉक्स पर लिखकर बताइए ओएनजीसी का फुल फॉर्म। काफी इजी सा क्वेश्चन है, फटाक से वीडियो को पॉज करिए और लिखकर बताइए। एंड होपफुली काफी सारे लोगों ने लिख दिया होगा। Oil and natural gas corporation limited, ये इसका फुल फॉर्म है। ओएनजीसी ने अभी रिसेंटली अशोकनगर नंबर वन कुएं जो 24 परगना डिस्ट्रिक्ट पर है वहां पर बंगाल में, तो यहां पर कच्चे तेल का उत्पादन शुरू कर दिया है ओएनजीसी ने, क्रूड ऑयल का प्रोडक्शन शुरू कर दिया है बंगाल में, राइट, 24 परगना डिस्ट्रिक्ट में। तो ये चीज यहां पर बताई जा रही है। और ये जो क्रूड ऑयल का प्रोडक्शन है ये आठवें नंबर का प्रोडक्शन है, आठवीं बेसिन हम लोग को देखने को मिल रही है जो कि ऑयल को प्रोड्यूस कर रही है हमारी कंट्री के अंदर। और इसके अलावा ऑयल के दूसरे बेसिन यानी कि रिमेनिंग जो सात बेसिन है वो कहां पर है, तो कृष्णा गोदावरी काफी फेमस, मुंबई, आसाम, राजस्थान, और उसके अलावा आसाम में एक और है आर्कन फोल्ड बेल्ट और कैम्बे हम लोग को देखने को मिलती है। तो यहां पर ऑयल का प्रोडक्शन होता है, ऑयल बेसिन यहां पर अवेलेबल है। और आठवां जो ऑयल का प्रोडक्शन हो रहा है, ऑयल बेसिन जो हम लोग को देखने को मिल रहा है वो है बंगाल में, राइट, चौबीस परगना डिस्ट्रिक्ट में हम लोग को नजर आ रहा है। अच्छा, मेरा आपसे एक और टास्क है जिसको आपको कंप्लीट करना है आज ही। आ, अगर आपके पास एक खाली मैप है, राइट, खाली जो मैप होता है ना, ब्लैंक मैप, तो India का ब्लैंक मैप जो है, फिजिकल मैप आपके पास हो सकता है, तो उसको आप लीजिए, और या अगर मैप नहीं है तो ऑनलाइन अवेलेबल है, ऑनलाइन मैप को निकालिएगा और फिर वहां पर मार्क करिएगा, या फिर प्रिंट आउट करा के आप कर सके तो बहुत अच्छी बात है। मार्क करिए ये पूरे बेसिन कहां कहां पर लोकेटेड है, राइट। और अभी रिसेंटली जो है वो हम लोग को ये बंगाल में देखने को मिल रहा है, बहुत इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली प्रीलिम्स में ऐसे क्वेश्चन बन सकते हैं, राइट। तो आपके पास इस पूरी मैप की प्रैक्टिस होना जरूरी है, पता होना चाहिए कि तेल का प्रोडक्शन हमारी कंट्री में कहां कहां पर किस किस जगह से होता है, राइट। और 26 सेडिमेंट्री बेसिन है हमारी कंट्री के अंदर, टोटल एरिया इनका 3.4 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर है। तो ये 3.4 कर लीजिए आप इसको, 3.4 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर का ये पूरा एरिया हम लोग को देखने को मिलता है, राइट। और इसमें से 16 ऑनलैंड बेसिन है, 7 यहां पर लोकेटेड ऑनलैंड और ऑफशोर हम लोग को नजर आते हैं, और 3 कंप्लीटली ऑफशोर है। ऑफशोर मतलब कि मतलब समुद्र के एरिया पर हम लोग को देखने को मिलते हैं, राइट। तो ये वाली चीज है, तो ये हम लोग को देखने को मिल रहा है गाइस। तो इसके बारे में आपको एक अच्छा आइडिया होना चाहिए, डायरेक्टली क्वेश्चन बन सकता है। हिमालयन ट्रिलियम की यहां पर बात हो रही है, तो देखो ये प्लांट की स्पीसीज है, राइट। हिमालयन ट्रिलियम जड़ी बूटी है, ये हर्ब हम लोग को देखने को मिलती है। अनेक फायदे इस जड़ी बूटी के हम लोग को नजर आते हैं। हिमालय में पाई जाती है ये, 2400 मीटर से लेकर 4000 मीटर की ऊंचाई पर ये पाई जाती है, टेम्परेट और सब एल्पाइन जोन में। India, Afghanistan, Pakistan, China, Nepal, Bhutan जैसी कंट्री में ये आपको दिखाई देंगी ये वाली प्रजाति इस प्लांट की, इस जड़ी बूटी की। और ये जरूर जड़ी बूटी के काफी ज्यादा उपयोग हैं, तो लोग बाग इसको बहुत ज्यादा यूज करते हैं, इसका ओवर यूटिलाइजेशन होता है। तो इसी चीज को देखते हुए आईयूसीएन के अंदर इसको एंडेंजर्ड की कैटेगरी में डिक्लेयर कर दिया है, इसके संरक्षण के लिए, प्रोटेक्शन के लिए, जिससे कि ये पूरी तरह से एक्सटेंड ना हो जाए, लुप्त ना हो जाए। तो याद रखना आईयूसीएन ने इस प्र, इस पर्टिकुलर जड़ी बूटी को, हिमालय की हिमालयन ट्रिलियम को एंडेंजर्ड की कैटेगरी में रखा है, संकटग्रस्त की कैटेगरी में रखा है, राइट। तो ये वाली चीज आप लोग को थोड़ी सी ध्यान में रखनी है। गाइस, जो बंदर उधम मचाते हैं उनको पकड़कर उनका ऑपरेशन कर दिया जाएगा तेलंगाना के अंदर। अब वाकई में मैं बिल्कुल सही कह रहा हूं, जो बंदर उधम मचाते हैं, राइट, तो उनको पकड़कर अब उनका ऑपरेशन करके वापस छोड़ा जाएगा। अब ये किस चीज का ऑपरेशन हो रहा है, तो नसबंदी आप कह सकते हो, उनके बर्थ कंट्रोल हो जाए इनका, इसलिए ऑपरेशन हो रहा है। तो एक्चुअली में कुछ कुछ बंदर होते हैं जिनकी प्रवृत्ति उधम मचाने की होती है, राइट, तो उनको पकड़ के बर्थ कंट्रोल का ऑपरेशन इसलिए करवाया जा रहा है जिससे कि वो अपने बेबीज वगैरह जो है, ऑफस्प्रिंग वगैरह जो है वो ना पैदा करें, राइट, क्योंकि उनके बेबीज में भी उन्हीं की जैसी क्वालिटी हो जाएगी, उधम मचाने वाली, तो दिक्कत हो जाएगी, राइट। तो इसी को देखते हुए ये इस प्रकार का इनिशिएटिव लाया गया है। ये पहला रेस्क्यू और रिहैबिलिटेशन सेंटर बंदरों का तेलंगाना में हम लोग को नजर आ रहा है, और एक्चुअली हमारी कंट्री में ये दूसरा है। पहला जो है वो हिमाचल प्रदेश के अंदर हम लोग को ऑलरेडी देखने को मिल चुका है। ये दूसरा ऐसा रेस्क्यू और रिहैबिलिटेशन सेंटर है बंदरों के लिए। और ये गांधी रमन्ना हरित वनम जो चिंचोली गांव है और निर्मल जिले में जो हम लोग को देखने को मिलता है, चिंचोली गांव तेलंगाना के अंदर, वहां पर ये लाया गया। हालांकि इतना डिटेल में जाने की आवश्यकता नहीं, तेलंगाना बस याद रखना कि तेलंगाना में इस प्रकार का बंदरों के लिए रिहैबिलिटेशन सेंटर लाया गया है। और जो भी बंदर जो उधम मचाते हुए पकड़ाए जाते हैं, जो उधम मचाते हैं, परेशान करते हैं, तो उनको इस रिहैब सेंटर में लाया जाता है और उनका ऑपरेशन कर दिया जाता है उनके बर्थ कंट्रोल के लिए, राइट, जैसे कि वो बेबीज वगैरह जो है वो अपने ना पैदा कर सके और जिसके चलते उनके बेबीज में उनकी तरह गुण ना हो और जिसके चलते उधम मचाने वाले बंदर ज्यादा ना देखने को मिले। तो ये वाली चीज है गाइस। तो ये जिसके बारे में आपको एक आइडिया होना चाहिए, सिंपल सी।
गाइस अब बताया जा रहा है कि कोस्टल रडार नेटवर्क में India और भी देशों को शामिल करने का काम कर रही है। सवाल ये उठता है कि कोस्टल रडार नेटवर्क क्या है? आपको नाम से ही समझ में आ जाना चाहिए कि जो कोस्ट कोस्ट एरिया जो होता है, कोस्टल एरिया, समुद्री तट के पास का जो एरिया, वहां पर रडार्स वगैरह क्रिएट किए जा रहे हैं और अलग-अलग कंट्रीज के कोस्टल एरिया के पास रडार्स क्रिएट किए जा रहे हैं और इन रडार की इंफॉर्मेशन आपस में एक दूसरी कंट्रीज में शेयर की जाएंगी। अब इस इंफॉर्मेशन से क्या फायदा मिलेगा? तो स्वाभाविक सी बात है, लॉजिकल चीज है कि ये रडार जो होंगे वो समुद्र में एक्टिविटी को जो है वो ट्रैक करेंगे कि कहीं कोई अननोन वेसल, अननोन शिप तो नहीं आ रही, राइट, जो कि खतरा हो सकती है किसी कंट्री के लिए, या किसी प्रकार की स्मगलिंग तो नहीं हो रही। तो यानी कि समुद्री खतरे जितने भी हैं उसको, उसका पता लगाने के लिए और उससे रिलेटेड इंफॉर्मेशन आपस में कंट्रीज के बीच में शेयर करने के लिए ये कोस्टल रडार नेटवर्क हम लोग को देखने को मिलता है। India का ये इनिशिएटिव है। India ने ऑलरेडी इस नेटवर्क को जो है वो सेशल्स, मॉरिशियस, श्रीलंका जैसी कंट्री में सेटअप कर दिया है। इसके अलावा हम लोग प्लानिंग कर रहे हैं कि मालदीव, म्यांमार और बांग्लादेश में भी ये कोस्टल रडार स्टेशंस वगैरह हम लोग सेटअप करें। ये रियल टाइम बेसिस पर मॉनिटरिंग करेगा समुद्र में जो थ्रेट्स होते हैं, जो समुद्र के अंदर जो खतरे जितने भी होते हैं, तो उसकी ये निगरानी रखने का काम करेगा, जैसा मैंने भी आपको थोड़ी देर पहले एक्सप्लेन किया। तो ये है गाइस पूरी ओवरऑल चीज इसके बारे में, बट और भी कुछ चीजें इससे रिलेटेड अपन जानेंगे, जैसे कि इसके फेज वन के अंदर छियालीस कोस्टल रडार स्टेशन सेटअप किए गए हैं और फेज टू के अंदर अड़तीस स्टैटिक रडार स्टेशन और चार मोबाइल रडार स्टेशन ये सेटअप किए जाने हैं और इस पर अभी काम चल ही रहा है। इसके अलावा guys information fusion centre for Indian Ocean region की बात करें तो देखिए इस टॉपिक को मैं आपको ऑलरेडी डिटेल में एक्सप्लेन पहले भी कर चुका हूं, फिर से एक ओवरव्यू मैं आपको देता हूं। तो हमारी इंडियन नेवी ने इसको सेटअप किया था December 2018 में और ये हम लोग को information management and analysis centre IMAC जो गुरुग्राम है के अंदर हम लोग को देखने को मिलती है, उसके प्रेमाइसेस के अंदर हम लोग को नजर आती है, राइट। और इसका काम क्या है, मैरीटाइम मूवमेंट जो भी होता है इंडियन ओशियन क्षेत्र पर, तो उसको ट्रैक करने का इसका काम हम लोग को नजर आता है। इसका मतलब इजी तौर पर कि हमारी जो कोस्टल एरियाज हैं, हमारे जो समुद्री तट जो हम लोग को नजर आते हैं, उसके आसपास कौन सी शिप्स का मूवमेंट हो रहा है या किस प्रकार की एक्टिविटी उसके आसपास हो रही है, उसको ट्रैक करना, उसको मॉनिटर करना, इसका काम होता है information fusion centre for Indian Ocean region का, राइट। तो ये चीज हम लोग को नजर आती है। और इंडियन नेवी का ये जो आईमैक है जिसके बारे में मैंने आपको बताया, इसी के अंडर ये हम लोग को देखने को मिलती है। तो ये नोडल एजेंसी के तौर पर है, गुरुग्राम में ये लोकेटेड है। छब्बीस ग्यारह मुंबई टेरर अटैक के बाद इसको सेटअप किया गया था। तो छब्बीस ग्यारह के बाद क्यों सेटअप किया गया था, तो लॉजिक लगाओ, क्योंकि छब्बीस ग्यारह के इंसिडेंस में टेररिस्ट आप सभी जानते हैं कि कहां से एंटर हुए थे, तो हमारे समुद्री एरिया से एंटर हुए थे मुंबई में, राइट। तो इसलिए हमारे समुद्री एरिया को प्रॉपर तरीके से मॉनिटर करना, ट्रैक करना, वो इसका काम होता है हमारी कंट्री की जो सिक्योरिटी है उसको बढ़ाने के लिए, एनहांस करने के लिए। तो ये चीज हम लोग को देखने को मिलती है। इसके अलावा नेवी को ऑथराइजेशन दिया हुआ है कि नेवी वाइट शिपिंग एग्रीमेंट 36 कंट्रीज के साथ कर सकती है और तीन मल्टीलैटरल कंस्ट्रक्ट्स के साथ। मल्टीलैटरल कंस्ट्रक्ट्स यानी कि आप कह सकते हो कि कुछ मतलब संगठन, यानी कि मल्टीलैटरल तीन ऐसे संगठन अलग अलग कंट्रीज ने जिन्होंने मिलकर बनाए होंगे, तो उनके साथ ये कर सकती है। और अभी तक हालांकि 36 कंट्री में से हम लोगों ने 22 कंट्री के साथ ये एग्रीमेंट कंडक्ट किया है और एक एक मल्टीलैटरल कंस्ट्रक्ट हमारा हमें देखने को मिला है। अच्छा, ये एग्रीमेंट में क्या होता है? इस एग्रीमेंट में आपस में कंट्रीज अपने मैरीटाइम डेटा एक दूसरे के साथ शेयर करती हैं, इंफॉर्मेशन जो है वो आपस में शेयर करती हैं। तो इसलिए तो इंफॉर्मेशन फ्यूजन सेंटर के तौर पर ये हम लोग को नजर आता है, राइट। फ्यूजन सेंटर की सभी कंट्रीज जो है वो अपनी अपनी मैरीटाइम डेटा जो है, मैरीटाइम इंफॉर्मेशन जो है वो प्रोवाइड कराए। तो ये मैरीटाइम डेटा फ्यूजन है हमारी कंट्री का, राइट। तो ये वाली चीज हम लोग को देखने को मिलती है, जिसके बारे में आप लोग को एक आइडिया होना चाहिए, जानकारी होनी चाहिए। और फ्रांस, जापान और यूएसए इस आईएलओ का हिस्सा हम लोग को देखने को मिलती है, इंटरनेशनल लियाइजन ऑफिसर का हिस्सा हम लोग को देखने को मिलती है, और भी काफी सारे मतलब ये आईएलओ जो है वो ज्वाइन होने वाले हैं India के साथ, जिसके चलते मैरीटाइम डोमेन अवेयरनेस को प्रमोट किया जाएगा, मैरीटाइम सिक्योरिटी को एनहेंस किया जाएगा, बढ़ावा दिया जाएगा। तो ये वाली चीज है जिसके बारे में आपको आइडिया होना चाहिए, जानकारी होनी चाहिए। गाइस, बात की जा रही है पॉन्जी स्कीम के बारे में। तो कर्नाटका सरकार ने अभी रीजनल कमिश्नर को अपॉइंट किया है जो कि पॉन्जी स्कीम से रिलेटेड जो मामले हैं उनके स्टेटस को, यानी कि उनके करंट स्टेटस को जो है वो अपडेट करेंगी और कंपाइल करेंगी। सभी जितने भी केसेस चल रहे हैं पॉन्जी स्कीम के अगेंस्ट, तो उसको कंपाइल किया जाएगा, एक साथ रखा जाएगा और फिर उसके उस केसेस को जो है वो जल्दी रिजॉल्व करने का काम किया जाएगा। अच्छा, पॉन्जी स्कीम होती क्या है? तो पॉन्जी स्कीम को समझने के लिए सिंपली फिर हेरा फेरी मूवी आप में से शायद मैक्सिमम लोगों ने देखी होगी। तो उसमें आप जानते हैं कि बाबू राव को चूना लगा दिया था अनुराधा ने, राइट। एक का डबल करने की जगह जो है वो सब कुछ जो है वो लोग बाबू राव और ये जो थे क्या बोलते हैं उसका क्या नाम था, और श्याम हो गया, तो ये इन्होंने लुटा दिया था पूरा अपने जायदाद जितनी भी उनके पास थी। तो उसके बारे में आप जानते ही हैं, एक का डबल करने के चक्कर में। तो वही चीज है, ऐसी स्कीम होती है जो डिपॉजिटर को लालच देती है कि आप इतना पैसा लगाओगे आपको ये फलाना पैसा मिलेगा, सपने दिखाती है। और ऐसा नहीं है कि पैसा मिलता नहीं है, पैसा मिलता भी है। जैसे कि सामने वाली कंपनी बोलती है कि आप पांच लाख रुपए इन्वेस्ट करिए, पांच लाख रुपए आप इन्वेस्ट करोगे तो आपको हर छह महीने में एक एक लाख रुपए मिलेंगे। एक साल तक वो कंपनी या दो साल तक कंपनी रहती है, वो क्या करती है, सामने वाले का ही पांच लाख रुपए में से उसको एक लाख या दो लाख रुपए रिटर्न कर देती है। और इन दो सालों में जब सामने वाले के पास पैसा आता है तो वो क्या करते हैं, वो लोग वो दूसरों को, अपने घर परिवार वालों को, दूसरे लोगों को बताते हैं, प्रमोट करते हैं कि इस स्कीम में पैसा लगाओ, इस स्कीम में पैसा लगाओ। फिर सभी लोग जो है वो पैसा लगाने लगते हैं। तो ये जो कंपनी वाले जो होते हैं वो इसी प्रकार से लूटते हैं। मतलब जैसे पहली चेन जो होती है इन्वेस्टर की तो उसको तो रिटर्न मिलता है, फिर दूसरी चेन या तीसरी चेन या चौथी चेन जब बनती है तब उसके बाद ये कंपनी जब लाखों करोड़ों रुपए जब बना लेती है अपने पास, तब उसके बाद ये डंप करके गायब हो जाती है। और इवन जिस जगह पर इनका ऑफिस होता है वो जगह भी किराए की होती है। जैसा आपने ये बाबूराव में देखा होगा कि अनुराधा ने चूना लगा दिया था, फिर जब बाद में भाग गई थी वो तो ऑफिस में गए थे उसके तो पूरा खंडर पड़ा हुआ था। किसी ने उस ऑफिस को जो किराए पे दिया था वो भी खड़ा हुआ था कि मैं तो एक का डबल लेने आया था किराया, अब ये तो भाग गए। तो काफी सारे लोग परेशान होते थे। तो ऐसी ही होती है पॉन्जी स्कीम। तो इन स्कीम के खिलाफ जो कार्रवाई की जाती है उसका केस वगैरह चल रहा होता है, बट एक्चुअली में क्या होता है कि डिपॉजिटर का पैसा मिलना ऐसी स्कीम में बड़ा मुश्किल होता है, राइट, बहुत मुश्किल से मिल पाता है। तो ऐसी स्कीम के तहत डिपॉजिटर को पैसा मिल जाए, उनके इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट कर, करने के पर्पस के लिए, और जो पेंडिंग केसेस जो हम लोग को देखने को मिल रहे हैं जो रजिस्टर्ड हैं, और उन पेंडिंग केसेस को मॉनिटर करने के लिए अभी कर्नाटका स्टेट गवर्नमेंट ने बेंगलुरु रीजनल कमिश्नर को अपॉइंट किया, जो कि पूरे केसेस को कंपाइल करेंगे और उसकी फिर जांच करेंगे और जल्दी से जल्दी केसेस जो है वो रिजॉल्व हो उसका उस पर काम करेंगे वो। और ये हुआ कब है, जब रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने 118 कंपनी को आइडेंटिफाई किया और ऑर्डर पेश किया कर्नाटका स्टेट गवर्नमेंट को और कहा कि उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए Karnataka protection of interest of depositor in financial establishment act 2004 और banning of unregulated deposit scheme act 2019 के तहत। और इस प्रकार के प्रोटेक्शन की क्या आवश्यकता है गाइस? देखो, इन्वेस्टर को पूरी तरह से डंप कर लिया जाता है, लूट लिया जाता है, धोखा दे दिया जाता है, राइट। और अगर उनकी मूवेबल या इमूवेबल प्रॉपर्टी उस कंपनी की अटैच नहीं है तो तो बड़ी बड़ा नुकसान हो जाता है। यानी कि सामने वाली जो कंपनी है उसकी खुद की प्रॉपर्टी ऑन पेपर कोई उसने दिखाई नहीं है, अटैच वगैरह नहीं है, तब क्या होगा, पूरा पैसा लेकर डंप कर दिया जाएगा। और अब अगर प्रॉपर्टी वगैरह किसी कंपनी की अटैच होती है तो क्या फायदा होता है कि डिपॉजिटर का पैसा लौटा दिया जाता है प्रॉपर्टी बेचकर, बट प्रॉपर्टी भी अटैच नहीं होती। तो ऐसी जो स्कीम चलाते हैं वो लोग काफी स्मार्ट होते हैं, तो वो इस प्रकार से पूरी चीजों को पेश करते हैं जिससे कि वो कल को अगर भाग जाए, फरार हो जाए, तो फिर उनको ट्रेस करना मुश्किल हो, और या फिर मतलब सामने वाले को मुआवजा देने के लिए, यानी कि जो डिपॉजिटर है तो उन, उनका जो नुकसान हुआ है उसकी भरपाई करने के लिए कोई प्रॉपर्टी भी ना हो जो कि बे, बेची जा सके, तो वो किराए के ऑफिस वगैरह में ये स्कीम वगैरह चलाते हैं। तो ये वाली चीज हम लोग को देखने को मिलती है। तो पॉन्जी स्कीम के बारे में मैंने आपको बता ही दिया, एक प्रकार का फ्रॉड होता है ये, जिसमें प्रॉफिट जो है वो इन्वेस्टर्स को प्रोवाइड किया जाता है, बट फिर बाद में भाग जाते हैं वो लोग, राइट। पहले और दूसरे, यानी कि स्कीम के पहले दूसरे तीसरे लेवल तक तो प्रॉफिट दिखाएंगे वो और देंगे भी बाकायदा पैसा, और वो पैसा वही लौटाया जाता है जो इन्वेस्टर ने इन्वेस्ट किया होता है, उन्हीं का पैसा उनको वापस मिलता है, जिससे कि उनको थोड़ा कॉन्फिडेंस आ जाए कि अरे वाह यार पैसा आ रहा है, पैसा आ रहा है, और फिर वो दूसरे लोगों को लगाते हैं इस स्कीम में। तो वो नेटवर्किंग चेन वाली कहानी होती है पूरी।
ये वाली चीज हम लोग को देखने को मिलती है। और अच्छा, एक और चीज है, इस स्कीम का नाम किसके नाम पर रखा गया है? चार्ल्स पॉन्जी के नाम पर रखा गया है। चार्ल्स पॉन्जी जो था वो काफी बड़ा घोटालेबाज था। 1920 के पीरियड में इसी प्रकार का घोटाला वो करता था, इन्हीं सब टेक्निक का उपयोग करता था, तो इसलिए ये पॉन्जी स्कीम का नाम इसी के नाम पर रख दिया गया। Banning of unregulated deposit schemes act 2019 के भी कुछ प्रोविजन की बात करें, क्योंकि ये जो कानून है वो यही बोलता है कि आ, किसी भी पर्टिकुलर तरीके से अगर कोई इंडिविजुअल ऐसी स्कीम को प्रमोट कर रहे हैं, ऐसी अनरेगुलेटेड डिपॉजिट स्कीम को प्रमोट कर रहे हैं, एक्सेप्ट कर रहे हैं, उसका एडवर्टीजमेंट कर रहे हैं, तो उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाती है। और तीन तरीके के अपराध हम लोग को देखने को मिलते हैं, ऑफेंसेस हम लोग को देखने को मिलते हैं। एक तो इस प्रकार की अनरेगुलेटेड डिपॉजिट स्कीम को चलाना वो अपराध है, और अगर कोई रेगुलेटेड डिपॉजिट स्कीम है उसमें अगर कोई फ्रॉड वाली एक्टिविटी कर रहा है तो वो भी अपराध के अंदर आ जाएगा। या फिर किसी का भी रिलेशन अनरेगुलेटेड डिपॉजिट स्कीम के साथ है, रॉन्गफुल इंड्यूसमेंट जिसका हम लोग को देखने को मिलता है कि गलत तरीके से कोई प्रलोभन कर रहा है, प्रमोशन कर रहा है, तो भी सख्त कार्रवाई की जाती है। सीवियर पनिशमेंट है, हैवी फाइन इसमें हम लोग को देखने को मिलता है। और ऐसी स्कीम क्या करती है गाइस, तो इलीगल तरीके से वो पैसे वगैरह को, डिपॉजिट वगैरह को रेज करने का काम करती है। तो उनकी प्रॉपर्टी जो अटैच होती है उस मतलब स्कीम के तहत, वो भी कंपनी की जो प्रॉपर्टी अटैच होगी तो उस कंपनी की प्रॉपर्टी की कुर्की होती है, फिर अटैच होने के बाद फिर उसका जो है वो उसको बेचा जाता है, उसकी नीलामी होती है, फिर नीलामी के बाद जो पैसा आता है वो पैसा डिपॉजिटर्स को बांट दिया जाता है। बट काफी केसेस में आपको ऐसी कंपनी नहीं दिखाई देंगी जो इस प्रकार की स्कीम करती है, जो कि अपनी प्रॉपर्टी को अटैच करती है, राइट, क्योंकि उनको भी पता है कि प्रॉपर्टी अटैच कर दी जाएगी तो फिर जो है वो भाग नहीं पाएंगे, अपने जो जिस प्रकार से वो इलीगल एक्टिविटी कर रहे हैं उसको अंजाम नहीं दे पाएंगे, फिर वो कहीं ना कहीं जो है वो उनकी प्रॉपर्टी जो है वो बिक जाएगी, उससे उन्हीं का लॉस होना है। तो वो बहुत स्मार्टली गेम खेलते हैं ऐसे लोग, ठीक है। तो ये चीज है जिसके बारे में आपको बेसिक आइडिया होना चाहिए पॉन्जी स्कीम के बारे में। अब लिपॉर्ड रिपोर्ट एक सामने आई है, उसके स्टेटस क्या है गाइस, हमारी कंट्री में लिपॉर्ड्स कितने हैं। तो देखो लिपॉर्ड जो है तेंदुए जिसको अपन बोलते हैं, तो वो बताया जा रहा है कि हमारी कंट्री के अंदर तेंदुए जो है वो बढ़ गए हैं, यानी कि वृद्धि हुई है उनके नंबर्स में हम लोग को देखने को मिल रहा है। रिसेंटली एनवायरमेंट मिनिस्ट्री ने ये रिकॉर्ड जो है वो रिलीज किया है। साठ परसेंट की वृद्धि जो है वो लिपॉर्ड तेंदुओं के पॉपुलेशन की हम लोग को देखने को मिली है। India में बारह हजार आठ सौ बावन, twelve thousand eight hundred and fifty two तेंदुए जो है वो रिकॉर्ड किए गए हैं। सबसे ज्यादा मध्य प्रदेश में, याद रखिएगा, दूसरे नंबर पर कर्नाटका और तीसरे पे महाराष्ट्र। मध्य प्रदेश में तीन हजार चार सौ इक्कीस और कर्नाटका में सत्रह सौ तिरासी और महाराष्ट्र के अंदर सोलह सौ नब्बे। लेपर्ड की बात करें, पैंथीरा पार्डस इसका साइंटिफिक नेम होता है। शेड्यूल वन के अंदर ये आता है, Indian wild life protection act 1972 के इसको प्रोटेक्शन दी गई है। CITES के अपेंडिक्स वन में है और IUCN की रेड लिस्ट में वल्नरेबल कैटेगरी में है। और नौ इसकी सब स्पीसीज हम लोग को देखने को मिलती है जो कि अफ्रीका एशिया में फैली हुई है।
इसके अलावा आगे की बात करें गाइस तो देखो शाहीन 9 की यहां पर बात हो रही है। ये बायलैटरल एक्सरसाइज है जो कि पाकिस्तान एयरफोर्स और people's liberation army air force के बीच में हम लोग को देखने को मिलती है सन 2011 से। मेरा आपसे क्वेश्चन है, नीचे कमेंट बॉक्स पर लिखकर बताइएगा people's liberation army air force, ये पीपल्स लिबरेशन आर्मी जो है वो किस कंट्री की है? काफी इजी सा क्वेश्चन है, नीचे कमेंट बॉक्स पर इसका आंसर दीजिएगा। एंड गाइज इसके अलावा तीन टॉपिक्स अभी आपके बच गए हैं। सीबीआई वाला ये टॉपिक है, एक दूसरा टॉपिक एनआईआईएफ वाला है, national investment and infrastructure fund वाला टॉपिक। हालांकि मई 2020 में इस टॉपिक को मैं आप लोग को कवर करा चुका हूं, शायद आप मुझे रेगुलरली फॉलो कर रहे होंगे काफी समय से तो आपको पता लग गया होगा। ये मई 2020 में, and if I am not wrong 12 मई को मैंने ये टॉपिक कवर कराया था एनआईआईएफ का, बट डोंट वरी, अभी फिर से मैं आपको ये टॉपिक कवर करा दूंगा। इसके अलावा रिकॉग्नाइजेशन ऑफ प्रायर लर्निंग, तो ये तीन टॉपिक्स हैं गाइस। इन तीन टॉपिक्स का वीडियो जो है वो आज शाम तक जो है वो आपको मिल जाएगा। एनी हाउ इवनिंग से पहले पहले आपको ये तीन टॉपिक्स की वीडियो मैं अलग से आपको प्रोवाइड करा दूंगा, राइट। तो अभी सिर्फ यहीं पर ही अपन कंक्लूड करते हैं और अब अपन शाम वाले वीडियो में मिलेंगे। तब तक के लिए bye bye, take care, have a great day ahead. और हाँ, ये अगर मंथली पीडीएफ पैकेज किसी को चाहिए तो आप ये देख सकते हैं, यहाँ पर पूरी इंफॉर्मेशन लिखी हुई है। और अगर समझ में नहीं आ रहा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन पर एक वीडियो भी बनाया हुआ है, उस वीडियो को आप चेक कर लो। पीडीएफ पैकेज से रिलेटेड ये वीडियो है तो उसमें आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी कि पीडीएफ पैकेज में आपको क्या-क्या प्रोवाइड किया जाता है। और लाइव क्विज आपको अटेंड करना है तो जनवरी से ये लाइव क्विज आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। चैनल को आप ज्वाइन कर सकते हैं, चैनल को ज्वाइन इन द सेंस ये इसकी पेड मेंबरशिप चैनल की आप ले सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन पर आपको दिखाई देगा। डिस्क्रिप्शन पर नहीं, चैनल के सामने ही आप देखना ज्वाइन बटन ऐसा बना होगा, उस पर आप क्लिक करेंगे तो उसके थ्रू आप ज्वाइन हो सकते हैं। तो ये आप ज्वाइन कीजिएगा जनवरी से, ठीक है, क्योंकि आप जनवरी से ज्वाइन करेंगे तभी आपको फायदा मिलेगा। अभी से ज्वाइन करेंगे तो कोई मतलब नहीं, क्योंकि अभी क्विज शुरू नहीं है। क्विज आपका जनवरी से शुरू होगा और उसी समय आप पेमेंट करेंगे तब आपका एक महीने का पूरा प्रॉपर चलेगा। अभी से कर देंगे तो फाल, फालतू आपके दिन जो है वो वेस्ट हो जाएंगे, ठीक है। तो चलो, और इसके अलावा आपको मुझसे कुछ पूछना है, कोई भी आपको क्वेरी हो Current Affairs से रिलेटेड या paid package से रिलेटेड, आप फेसबुक पर मुझे मैसेज करके पूछ सकते हैं या फिर टेलीग्राम पर मैसेज कर दीजिएगा इस नंबर पर nine seven one three two eight two eight three eight. याद रहे इस नंबर पर कॉल मत करना, मैसेज सिर्फ करना, मैसेज का रिप्लाई मैं आपको विद इन 24 आवर्स दे दूंगा, ठीक है। और अगर आप टेलीग्राम पर हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन पर टेलीग्राम की लिंक्स वगैरह भी हैं अपनी चैनल की, ग्रुप की, उसको आप ज्वाइन कर सकते हो। और अब अपन मिलेंगे शाम वाले लेक्चर में, तब तक के लिए bye bye, take care, have a great day ahead, tata.